जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और कल हमने बात करी थी इंडियन हिस्ट्री के उस ट्रांजिशनल फेज के बारे में जहां से एंशिएंट हिस्ट्री का एंड होता है और मिडाइवल हिस्ट्री की शुरुआत होती है। आज हम आगे देखेंगे कि मिडाइवल हिस्ट्री में कौन-कौन सी मेजर इवेंट्स होती हैं और उनका इंडिया की पॉलिटिकल हिस्ट्री के ऊपर, कल्चरल हिस्ट्री के ऊपर क्या असर होता है। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार हम ब्रीफली रिवाइज करेंगे उन इवेंट्स को जिन्होंने इस ट्रांजिशन को लेके आया था, और ये तीनों इवेंट्स 1192 एडी से लेके 1200 एडी के बीच में होती है। पहली event second battle of Tarain, जो पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में लड़ी गई थी, जहां मोहम्मद गौरी ने शॉक टैक्टिक्स का यूज करके अपने से ज्यादा स्ट्रॉन्ग राजपूत आर्मी को डिफीट किया था। दूसरा बैटल ऑफ चांदावर, जहां पर एक बार फिर दो साल बाद मोहम्मद गौरी दोआब के इलाकों में, यानी कि गंगा और यमुना के मैदानी इलाकों में एक बड़ी इंडियन पावर को डिफीट करते हैं और इस तरह से और ज्यादा फर्टाइल इलाका उनके पास आ जाता है, followed by the conquest of Bengal by Bakhtiyar Khilji, जिसी के साथ पंजाब से लेके बंगाल तक के फर्टाइल मैदानी इलाके अब टर्किश वॉरियर्स के पास आ जाते हैं और उसका असर क्या होता है ये हम देखते हैं अगली स्लाइड में। तो जैसे कि आप देख रहे हो यहां पे ये इंडिया का फिजिकल मैप है और इस इंडिया के फिजिकल मैप में ये जो हिस्सा है, this are, these are the plains, ये मैदानी इलाका है, plains of Ganga, these are the plains of Indus, ये सबसे ज्यादा फर्टाइल इलाके हैं इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। 1025 एडी के आसपास ही इंडस के ज्यादातर प्लेन्स टर्क्स के कब्जे में आ चुके थे, जब गजनवी एक के बाद एक कई रेड्स करता है और रेड्स करके इस इलाके के मेजर टाउन्स को कैप्चर कर लेता है। उसके बाद बहुत लंबे वक्त तक जब सैयद सालार मसूद की डिफीट होती है, कोई फॉरेन इन्वेजन नहीं होता है। लेकिन एक बार फिर 1178, 1191 एडी, 1192 एडी, 94 एडी और 1200 एडी में लगातार बहुत सारे हमले होते हैं। अनफॉर्चुनेटली कमजोर हो चुकी इंडिया की मिलिट्री स्ट्रेंथ इन हमलों का मुकाबला तो करती है लेकिन जीत नहीं पाती। As a result of which ये फर्टाइल प्लेन्स टर्क्स के पास में चले जाते हैं। ये सबसे ज्यादा रेवेन्यू यील्डिंग इलाके थे। जैसे ही टर्क्स के पास में इन हाई रेवेन्यू यील्डिंग इलाकों का ऑक्यूपेशन आता है तो उनकी इकोनॉमी मजबूत होती है। उसी इकोनॉमी का यूज करके वो बड़ी-बड़ी आर्मीज बनाते हैं और यही बड़ी आर्मीज आने वाले दूसरे इंडियन किंगडम्स को भी आने वाले वक्त में चैलेंज करती है, क्योंकि बाकी के बचे हुए इंडियन किंगडम्स उतना ज्यादा रेवेन्यू यील्ड नहीं कर पाते थे, उनका साइज बहुत बड़ा नहीं होता था और ये नुकसान उठाना पड़ा उनको जब delhi sultanate ने इस फर्टाइल इलाके को कब्जा कर लिया था। अब इसके बाद में हम ये देखेंगे कि किस तरह से delhi sultanate का एस्टैब्लिशमेंट होता है, कौन से मेजर इसके रूलर्स होते हैं और क्या उनके कंट्रीब्यूशन और अचीवमेंट्स होते हैं। तो इसकी शुरुआत करेंगे हम स्लेव डायनेस्टी से। स्लेव डायनेस्टी के बारे में कुछ भी बात करने से पहले हम मैं एक सवाल, मेरा एक सवाल और बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में एक सवाल उठेगा कि स्लेव यानी कि होता है गुलाम, स्लेव यानी कि गुलाम होता है, दास होता है। तो कोई गुलाम या दास है तो उसने किसी डायनेस्टी को कैसे कायम कर लिया? अब यहां पे बात यह है कि इस स्लेव डायनेस्टी को समझने के लिए हमको टर्किश सोसाइटी के अंदर स्लेवरी का सिस्टम होता क्या था उसको एक बार समझना होगा। टर्किश सोसाइटी में बहुत सारे वॉर्स हुआ करते थे, मैं बात कर रहा हूं सेंट्रल एशिया की, और इन बहुत सारे वॉर्स में बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती थी और उनमें से बहुत सारे लोगों के बच्चे अनाथ हो जाते थे, ऑर्फन हो जाते थे। सेंट्रल एशिया के सुल्तानों का एक ट्रेंड था कि ऐसे अनाथ हुए लड़कों को, बच्चों को वो गोद ले लेते थे, एडॉप्ट कर लेते थे और उन्हें देते थे मिलिट्री ट्रेनिंग, उन्हें देते थे पॉलिटिकल ट्रेनिंग। क्यों देते थे? ताकि वो बड़े होकर उन सुल्तानों को स्लेव, उनको सर्व कर सके। और इन स्लेव्स के ऊपर सुल्तानों को बहुत ज्यादा विश्वास होता था, क्योंकि जब ये छोटे-छोटे बच्चे होते थे, जब इनके पेरेंट्स की डेथ हो चुकी होती थी, तब ये इन बच्चों को एक अच्छी लाइफ देते थे और इसीलिए इनको पूरा विश्वास था कि बड़े होकर ये बच्चे उनको लॉयली सर्व करेंगे। तो ये जो स्लेव डायनेस्टी की हम बात कर रहे हैं, इनके जो रूलर्स आते हैं, ये ऐसे ही स्लेव्स थे जो बचपन में अनाथ हो चुके थे, किसी सुल्तान ने इनको नर्चर किया था, ट्रेन किया था और बड़े होकर उन सुल्तानों को इन्होंने लॉयली सर्व किया था। और इसी लॉयल्टी का रिवॉर्ड देते हुए मोहम्मद गौरी ने अपने कुछ स्लेव्स को पावर दी थी अलग-अलग इलाकों में। उन्हीं में से एक स्लेव था मोहम्मद गौरी का, जो कि जाना जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम से। मोहम्मद गौरी की डेथ 1206 एडी में होती। कैसे होती? According to most of the modern scholars, present day Punjab में एक ट्राइब रहती है जिसे खोखर ट्राइब कहा जाता है। ये खोखर ट्राइब हमेशा से ही मोहम्मद गौरी की आर्मीज को रेजिस्ट करती आई थी पंजाब में। As a result of which Mohammad Ghori ने इनके अगेंस्ट बहुत सारे एक्सपेडिशंस किए और इनके बहुत सारे गांवों को उजाड़ दिया, बहुत सारे लोगों को मार डाला।
बदले की भावना से खोखरों ने एक दिन मौका पाकर मोहम्मद गौरी के कैंप में घुस के उसकी हत्या कर दी थी। इस तरह से 1206 एडी में मोहम्मद गौरी की डेथ होती है और उनके द्वारा अपॉइंट किया गया दिल्ली का गवर्नर कुतुबुद्दीन ऐबक अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ एक सल्तनत एग्जिस्टेंस में आती है जिसे delhi sultanate या दिल्ली सल्तनत कहा जाता है। आइए कुतुबुद्दीन ऐबक के क्या अचीवमेंट्स थे, कब से कब तक रूल किया, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कब से कब तक रूल किया। 1206 एडी में इन्होंने रूल करना शुरू किया और 1210 एडी में इनकी डेथ हो गई थी। बहुत ही छोटा स्पैन ऑफ रूलिंग पीरियड इनका रहा। इस बीच ये क्या अचीवमेंट कर पाए, तो किए हैं इन्होंने कुछ अचीवमेंट जो हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने जरूरी है। सबसे पहले हमें यह याद रखना है कि he was originally a slave of Muhammad Ghori, later became his son in law. क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये स्लेव्स जो थे ये हाथ या पैर दबाने वाले स्लेव्स नहीं थे, ये मिलिट्री स्लेव्स थे, ये मिलिट्री कमांडर्स होते थे, इनको मिलिट्री और पॉलिटिकल ट्रेनिंग मिलती थी। और इसीलिए जब इनमें से बहुत सारे स्लेव्स बहुत अच्छा परफॉर्म करते थे तो उनको तरह-तरह के रिवॉर्ड्स दिए जाते थे। और कई बार सुल्तान ऐसे स्लेव्स से अपनी बेटियों की शादी भी कर देते थे और इसीलिए Qutubuddin Aibak was also his son in law. Qutubuddin Aibak was also known as Lakh Bakhsh. Lakh Bakhsh यानी कि लाखों बख्श देने वाला। ये बड़ा जेनरस था अपने दरबारियों के लिए, अपने कमांडर्स के लिए, अपने सैनिकों के लिए, और जब खुश होता था तो बहुत बड़े-बड़े इनाम देता था। इसीलिए इसको ये टाइटल मिला था लाख बख्श, जो आपको याद रखना है। And he died in the year 1210 AD while playing Chaugan. Chaugan एक तरह का खेल होता था जो मेडाइवल टाइम्स में टर्किश सोसाइटी में खेला जाता था। घोड़े की पीठ पर बैठकर खेलने वाला एक खेल होता था जो आज के पोलो से बहुत ज्यादा मिलता जुलता था। उसी को खेलते वक्त घोड़े से गिरकर इनकी मौत हो जाती है और delhi sultanate जो कि अभी एक इन्फेंट था, एक नवजात शिशु की तरह था, एकदम से बेचारा हो जाता है, उसका रूलर मर जाता है और delhi sultanate खतरे में आ जाता है। देखिए delhi sultanate का एस्टेब्लिशमेंट तो हो गया है, लेकिन अभी delhi sultanate का कंसोलिडेशन नहीं हुआ है, उसमें वो मजबूती नहीं आई है और बहुत सारे नेटिव इंडियन रूलर्स अभी इस ताक में रहे होंगे और डेफिनेटली थे कि वो दिल्ली से तुर्कों को एक बार फिर बाहर खदेड़ दें। ऐसे में delhi sultanate के पॉइंट ऑफ व्यू से उसे कंसोलिडेट करना बहुत जरूरी था।
इन अचीवमेंट्स के अलावा मोहम्मद कुतुबुद्दीन ऐबक के कुछ और भी अचीवमेंट्स थे जो आर्किटेक्चरल अचीवमेंट्स थे, जिनकी बात हम आने वाले चैप्टर्स में करेंगे। अभी इनके पॉलिटिकल अचीवमेंट्स की बात करेंगे, पर पॉलिटिकल अचीवमेंट्स इनके कोई बहुत ज्यादा नहीं रहे सिवाय इसके कि इन्होंने एक इंडिपेंडेंट किंगडम, इंडिपेंडेंट सल्तनत कायम कर ली थी। पर जैसे कि मैंने कहा कंसोलिडेशन अभी बाकी था, तो वो कंसोलिडेशन कैसे आया? तो वो कंसोलिडेशन अगला रूलर लेके आता है जिनका नाम है इल्तुतमिश। इंग्लिश में इल्तुतमिश, हिंदी में अल्तमश, जो कि खुद भी एक स्लेव थे। He was originally a slave of Qutubuddin Aibak. जैसे कि मैंने कहा कि एक स्लेवरी का ट्रेडिशन था, हर सुल्तान का ये ट्रेंड था कि वो बहुत सारे स्लेव्स रखते थे अपने साथ और उनमें से बहुत सारों को मिलिट्री ट्रेनिंग प्रोवाइड करते थे। तो जैसे कुतुबुद्दीन ऐबक खुद मोहम्मद गौरी के स्लेव थे, वैसे ही उन्होंने भी अपने काफी सारे स्लेव्स इकट्ठे किए थे और उन्हीं में से एक स्लेव था इल्तुतमिश, जो कि एक बहुत ऊंची टर्किश ट्राइब को बिलोंग करता था जिसे इल्बरी टर्किश ट्राइब कहते थे। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको भी आपको याद रखना है। अब यहां पर यह बात आती है, एक और वही सिमिलर पॉइंट जैसे हमने पिछले पॉइंट में देखा था कि he was also the son in law of Aibak. Later stages में जैसे कि ऐबक गौरी के सन इन लॉ बन गए थे, वैसे ही इल्तुतमिश भी ऐबक का सन इन लॉ बन गया, यानी कि ऐबक ने अपनी एक बेटी की शादी इल्तुतमिश से कर दी थी। तो इस तरह से ये स्लेव से ग्रेजुअली राइज करके हासिल करते हैं दर्जा रॉयल फैमिली के मेंबर होने का। अब देखते हैं कि किस तरह से ये DELHI SULTANATE को कंसोलिडेट करते हैं। तो बहुत सारे रिफॉर्म्स इन्होंने किए थे, जिन रिफॉर्म्स के चलते वो पॉलिटिकल और मिलिट्री स्टेबिलिटी DELHI SULTANATE में आई थी, जो कि बहुत जरूरी थी अगर DELHI SULTANATE को इंडियन सबकॉन्टिनेंट में सरवाइव करना था। और इसी प्रोसेस में पहला रिफॉर्म करते हुए इन्होंने कुछ सिक्के इशू किए जिसको हम कहते हैं इनके मॉनेटरी रिफॉर्म। दो तरह के सिक्के इन्होंने इशू किए थे, दो तरह के कॉइन्स इन्होंने इशू किए थे। एक था टंका जो कि सिल्वर कॉइन था, और एक था जितल जो कि कॉपर कॉइन था। क्योंकि बहुत बड़ा एम्पायर था, इससे पहले बहुत सारे किंगडम्स थे नॉर्दर्न इंडिया में, हर किंगडम के अपने अलग-अलग तरह की करेंसीज चलती थी, इसीलिए कुछ हद तक ट्रेडर्स के लिए परेशानी होती थी व्यापार करने में। तो अपने किंगडम में, अपनी सल्तनत में ट्रेडर्स के लिए आसान बनाने के लिए, ट्रेडर्स के लिए ट्रेड करना आसान बनाने के लिए इन्होंने कुछ करेंसीज इशू करी थी जो टंका और जितल के नाम से जानी जाती थी, जिससे कि इकोनॉमिक या मॉनेटरी रिफॉर्म्स कहा जाता है। इस तरह के रिफॉर्म्स के आने से इकोनॉमिक बेनिफिट होता था रूलर को, और रूलर उस इकोनॉमिक बेनिफिट का फायदा उठा के और मजबूत आर्मी बना लेते थे। और यही इनका दूसरा रिफॉर्म था जिसे मिलिट्री रिफॉर्म कहेंगे। He reformed militarily by raising an army 2.5 lakh men strong and a regular army. इन्होंने ढाई लाख की फौज बना ली, बिकॉज अगर टर्क्स को इंडिया में सरवाइव करना था तो वो सिर्फ आर्मी के दम पे कर सकते थे, क्योंकि लोकल इंडियंस इनको अपने रूलर की तरह एक्सेप्ट नहीं करते थे, कम से कम उस वक्त तो बिल्कुल भी नहीं करते थे। तो अगर इनको अपना अस्तित्व भारत के अंदर राजनीतिक रूप से बनाए रखना था तो सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका था, एक बड़ी ताकतवर आर्मी। और वैसे भी उस जमाने में किंगडम्स ऐसे ही बनते थे, कोई चुनाव थोड़ी होते थे, कोई वोट थोड़ी डाले जाते थे। गवर्नमेंट किसकी बनती थी? जिसकी आर्मी ज्यादा स्ट्रांग होती थी उसी की गवर्नमेंट बनती थी। तो ये जान गए थे कि अगर भारत में टिकना है सल्तनत को तो एक बड़ी फौज बनानी होगी। मॉनिटरी रिफॉर्म ये ऑलरेडी कर चुके थे, हाई रेवेन्यू यील्डिंग इलाके ऑलरेडी इनके पास आ चुके थे, तो अब कोई वजह नहीं थी कि ये बड़ी आर्मी ना बनाए, जबकि इनके एग्जिस्टेंस के लिए बहुत जरूरी था। तो इन्होंने ढाई लाख की एक फौज खड़ी करी, और जैसे कि एक पॉइंट यहां पे मेंशन्ड है, it was a regular army. What is a regular army? Regular army वो आर्मी होती है जिसका सिर्फ और सिर्फ एक काम होता है, लड़ना। राजपूत पीरियड के लेटर स्टेजेस में हमने ये देखा डिसेंट्रलाइज्ड आर्मी होती थी, जिसमें बहुत सारे ऐसे सोल्जर्स होते थे जो फुल टाइम मिलिट्री सर्विस नहीं करते थे। वो मिलिट्री सर्विस सिर्फ लड़ाई के वक्त करते थे जब रूलर उनको कुछ सैलरी देता था। उसके अलावा जब लड़ाई नहीं होती थी तो ये सोल्जर्स और ऑफिसर्स, ऑफिसर्स तो नहीं लेकिन ज्यादातर सोल्जर्स कोई खेती बाड़ी करता था या कोई अपना किसी और तरीके का पुश्तैनी काम करता था। इससे कहीं ना कहीं एक मिलिट्री डिफेक्ट आता है, और इल्तुतमिश ये जान गया था कि अगर मुझे आर्मी बनानी तो रेगुलर आर्मी बनानी है, एक ऐसा सैनिक जो जब तक सर्विस में रहे सिर्फ या तो युद्ध करे या युद्ध की ट्रेनिंग करे। और इसीलिए इन्होंने एक रेगुलर आर्मी बनाई भारत में टिके रहने के लिए। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इनका रिफॉर्म था वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म था, जो इन्होंने इक्तादारी सिस्टम के द्वारा स्थापित किया था। Now what is iqtadari system? Iqtadari system ये एक ऐसा सिस्टम था जहां पे इन्होंने अपने पूरे जीते हुए एम्पायर के अंदर, ये इतना इलाका जो था इल्तुतमिश के जमाने में जीता हुआ था, इस इतने बड़े जीते हुए इलाके के अंदर इन्होंने बहुत सारे छोटे और बड़े प्रोविंसेस बना दिए थे, और इन छोटे और बड़े प्रोविंसेस को गवर्न करने के लिए कुछ ऑफिसर्स को अपॉइंट किया था।
यही ऑफिसर्स इक्तादार कहलाते थे। इन ऑफिसर्स का ऑब्जेक्टिव, इक्तादारी सिस्टम का ऑब्जेक्टिव, इन ऑफिसर्स का ऑब्जेक्टिव ये होता था कि वो इन छोटे बड़े प्रोविंसेस के अंदर रेवेन्यू कलेक्शन करें और साथ ही साथ कुछ ट्रूप्स भी मेंटेन करके रखें जो जरूरत के वक्त सुल्तान को काम आए, और यही ट्रूप्स के दम पर वो अलग-अलग प्रोविंसेस को गवर्न करेंगे, उन प्रोविंसेस के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करेंगे और उन प्रोविंसेस के अंदर रेवेन्यू कलेक्ट करके दिल्ली के सुल्तान को देते रहेंगे। तो ये इक्तादारी सिस्टम एक नया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था जिसमें सेंट्रल कंट्रोल सुल्तान ने अपने पास में रखा हुआ था, डीसेंट्रलाइजेशन नहीं किया था। इसका इंट्रोडक्शन किसने किया? इल्तुतमिश ने किया। And he his diplomacy saved Sultanate and India from the fury of Genghis Khan. जी हाँ, चंगेज खान का नाम आपने सुना होगा, एक बैरबेरिक मंगोलियन इन्वेडर जिसने पैसिफिक ओशन से लेके मेडिटेरेनियन कोस्ट के बीच के पूरी दुनिया को जीत लिया था। बहुत ही बर्बर हमलावर था और इस बात का डर था कि ये भारत में न घुस पाए, और अगर वो भारत में घुस जाता तो इतिहास कुछ और होता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि इल्तुतमिश ने चंगेज खान के एक दुश्मन ख्वारिज्म शाह को शेल्टर नहीं दी इंडिया में, जो चंगेज खान से भागा भागा फिर रहा था। कहां पे भागा भागा फिर रहा था? अफगानिस्तान में। और वो इस ताक में था कि उसको भारत में आने का मौका मिल जाए, जहां पे वो बहुत बड़े इलाके में कहीं गुम सा हो जाए ताकि चंगेज खान उसको ढूंढ ना सके। लेकिन अगर ऐसा हो जाता तो चंगेज खान उसको ढूंढता हुआ भारत में आता और शायद बहुत सारा डिस्ट्रक्शन करता। लेकिन इल्तुतमिश की ये डिप्लोमेसी थी कि उन्होंने इन्हें शेल्टर नहीं दी, ख्वारिज्म शाह को शेल्टर नहीं दी। As a result of which Genghis Khan इनकी इस डिप्लोमेसी से खुश हुआ कि मेरे दुश्मन को शेल्टर नहीं दिया, और चंगेज खान इंडस रिवर को कभी पार नहीं करता है और इंडस के वेस्ट बैंक से ही ईरान की तरफ आगे निकल जाता है। कुछ हिस्टोरियंस ये भी कहते हैं इस बारे में कि चंगेज खान का कोई इंटरेस्ट नहीं था इंडिया में आने में, या फिर इंडस रिवर को पार करना उसके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल साबित हो रहा था। जो भी वजह रही हो, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कोई बड़ी इवेंट्स की कोई एक वजह नहीं होती, दो तीन वजह होती है। तो डेफिनेटली इल्तुतमिश का ख्वारिज्म शाह को शेल्टर नहीं देना भी एक वजह रहा होगा, और बड़ी इंडस रिवर को पार करने में मुश्किलें पेश आना भी एक वजह रहा होगा। इन सारी चीजों के चलते चंगेज खान भारत के अंदर नहीं घुसा और भारत के लोग फर्दर और ज्यादा डिस्ट्रक्शन से बच गए।
अब हम बात करेंगे इनके लास्ट फेज की। सब कुछ इन्होंने बहुत अच्छा किया था और ऑफिशियली पहली बार delhi sultanate में खुद को एक सुल्तान की तरह क्राउन भी किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक बहुत कम वक्त तक रूल कर पाए थे, चार साल। इन चार सालों में कुतुबुद्दीन ऐबक को ऑफिशियल कोरोनेशन करने का मौका नहीं मिला, लेकिन इल्तुतमिश को बड़ा वक्त मिला। इल्तुतमिश ने twelve hundred, 1211 एडी से लेके 1236 एडी तक रूल किया था और इनको बहुत टाइम मिला था। इस दौर में इन्होंने ऑफिशियल कोरोनेशन किया। खलीफा जो कि मुस्लिम एम्पायर के हेड हुआ करते थे, उनसे ऑफिशियली टाइटल हासिल किया और साथ ही साथ सुल्तान अपने आप को डिक्लेयर किया। तो ये first, he is also called as the real founder of Delhi Sultanate and the first real sultan of Delhi and not Qutubuddin Aibak. 1236 में जब इनकी डेथ हुई थी, तब इनकी डेथ से पहले इन्होंने अपनी डॉटर रजिया, जो कि आगे रजिया सुल्तान के नाम से भी जानी गई थी, उन्हें नॉमिनेट किया था एज हिज सक्सेसर, क्योंकि इनके बेटे तो बहुत सारे थे, लेकिन ये जान गए थे कि delhi sultanate जैसे एम्पायर को चलाने के लिए इनके बेटों के अंदर वो कैपेबिलिटी नहीं है। तो अपने वक्त से बहुत आगे चल के एक बड़ा कदम उठाते हुए इन्होंने अपनी बेटी को नॉमिनेट किया जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेबिलिटी रखती थी। और इस तरह से इनकी डेथ के बाद हम देखते हैं कि अगली रूलर जो delhi sultanate को मिलती है वो होती है रजिया सुल्तान, जो कि आप देख सकते हो बहुत लंबे वक्त तक रूल नहीं कर सकी, चार साल तक ही रूल कर सकी। क्या वजह थी, क्यों इन्होंने चार साल तक ही रूल किया? सबसे पहली बात, she was definitely a capable ruler. लोग इनको बहुत पसंद करते थे, आम जनता इनको बहुत पसंद करती थी और इसीलिए वो चाहती थी कि रजिया रूलर बने। रजिया को रूलर बनने में बहुत प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा उनके खुद के भाइयों से, लेकिन पॉपुलर रेबेलियन के चलते रजिया को रूलर बनाना पड़ा नोबलमैन को। अब मजबूरी में, दबाव में रूलर बनाना तो पड़ गया, लेकिन she was not accepted by the nobleman and Chahalgani. Chahalgani क्या होता है मैं बताऊंगा आपको, लेकिन इस पॉइंट का मतलब यह है कि एक लेडी को रूलर के तौर पे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे नोबलमैन। ये वो दौर था जब पेट्रियार्कल सोसाइटीज हुआ करती थी, मेल डोमिनेटेड सोसाइटीज हुआ करती थी, और मिडाइवल टाइम्स की मेल डोमिनेटेड मुस्लिम सोसाइटी के अंदर, मुस्लिम किंगडम के अंदर किसी लेडी का रूलर बनना एक्सेप्टेबल नहीं था पुरुषों को। The only limitation she had was her gender.
एक ही कमी थी रजिया के अंदर जिसके कारण उनकी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं थी, और वो था उनका जेंडर। अगर वो पुरुष होती तो शायद बहुत बड़ी रूलर साबित होती, बट अनफॉर्चुनेटली फॉर हर ऐसा नहीं था। बहुत सारे नोबलमैन इनके रूलर बनने के बाद लगातार इनसे कॉन्स्पिरेसीज, इनके अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसीज करने लग गए। तरह तरह के र्यूमर्स इनके ऊपर, इनके बारे में फैलाए जाने लग गए कि इनका अपने किसी स्लेव के साथ में अफेयर चल रहा है जिनका नाम याकूत था, जिसके कारण रजिया की पॉपुलैरिटी जो लोगों में थी वो कहीं ना कहीं थोड़ी कम होने लग गई। और नोबलमैन लगातार उनको असैसिनेट करने की कॉन्स्पिरेसी करते ही रहे, करते ही रहे। फाइनली 1240 एडी में इन्हें असैसिनेट कर दिया जाता है, इनकी डेथ हो जाती है। और इनकी डेथ के बाद delhi sultanate बहुत तेजी से वीक होने लगती है, क्योंकि इनको सक्सीड करने वाला कोई नहीं था। और दो वीक रूलर्स बहराम शाह और मसूद शाह 1240 से लेके 1246 के बीच में आते हैं, जो दोनों ठीक से रूल नहीं कर पाते हैं, एक के बाद एक थ्रोन से हटा दिए जाते हैं। ऐसे में 1246 में एक पपेट रूलर बिठा दिया जाता है जिनका नाम होता है नासिरुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद को चुना जाता है इसीलिए because he was religiously a very pious man. ये धार्मिक रूप से बहुत पवित्र आदमी थे, इनको पॉलिटिक्स में, मिलिट्री में, इकोनॉमी में कोई इंटरेस्ट नहीं था। तो चहलगानी यही चाहती थी कि ऐसा कोई रूलर मिल जाए जो अपना दिमाग ना चलाए, बस एक रबर स्टैंप की तरह बैठा रहे। और इसीलिए उन्होंने चुना इल्तुतमिश के ग्रैंडसन को, जिनका नाम था नासिरुद्दीन महमूद, और उनको रूलर बना दिया। और ये सब किसने किया? ये किया चहलगानी ने। अब बार बार ये बात, ये वर्ड आ रहा है चहलगानी, चहलगानी। आखिर ये चहलगानी है क्या? इल्तुतमिश ने सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक बॉडी बनाई थी, जिस बॉडी को चहलगानी कहा जाता था। इसमें this was a group of 40 Turks, ये 40 तुर्कों का एक ग्रुप हुआ करता था जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को चलाने में सुल्तान की मदद करता था। मैंने पहले भी बताया था आपको, ये स्लेव डायनेस्टी थी, इसमें स्लेव्स के ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा किया जाता था सुल्तानों के द्वारा, क्योंकि सुल्तान खुद भी स्लेव हुआ करते थे। और ऐसे ही 40 स्लेव्स को इकट्ठा करके इन्होंने एक बॉडी बनाई थी जो सेंट्रल गवर्नमेंट को चलाने में सुल्तान की मदद करती थी। इन्हें चालीसा या फिर चहलगानी कहा जाता था, इन्हें चालीसा भी कहा जाता था।
तो कभी भी चालीसा या चहलगानी वर्ड आ जाए तो it is one and the same thing. तो ये चहलगानी इल्तुतमिश की डेथ के बाद आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। ये किंग तो नहीं बने, लेकिन ये अपने आप को किंग मेकर समझने लग गए और अपने हिसाब से रूलर्स थ्रोन पे प्लेस करने लग गए। तो इसी चहलगानी ने चुना था नासिरुद्दीन महमूद को। और क्यों चुना था? क्योंकि वो बहुत धार्मिक व्यक्ति थे, उनको पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं था और चहलगानी अपने हिसाब से सल्तनत को चलाना चाहती थी, अपनी जेब भरना चाहती थी, इसीलिए वो एक कमजोर रूलर चाहती थी। तो 1246 से लेके 1266 तक नासिरुद्दीन महमूद दिल्ली की थ्रोन पर बैठते हैं और कुछ हद तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी delhi sultanate के अंदर आती है। लेकिन इसके बाद एक बड़ा चेंज होता है delhi sultanate की हिस्ट्री में, और वो चेंज होता है कोरोनेशन ऑफ गियासुद्दीन बलबन। आपने इन रूलर का नाम सुना होगा, गियासुद्दीन बलबन या सिंपली बलबन, जिनका ओरिजिनल नाम बहाउद्दीन था। ये भी सेंट्रल एशिया के रहने वाले थे। इनके पेरेंट्स की डेथ मंगोलों के हमलों में हो गई थी, चंगेज खान के हमलों में हो गई थी, जिसके बाद ये ऑर्फन हो गए और इनको पर्शिया के किसी ट्रेडर ने खरीद लिया। बहुत सारा वक्त इन्होंने अपनी जिंदगी का ईरान में बिताया, जहां पे ये काजी के यहां पे रहते थे। वहां से इनको और इनके कुछ भाइयों को दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश ने खरीदा और इस तरह ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट में आ गए। यहां पे सुल्तान की सर्विस में इनका तेजी से ग्रोथ होता है, पॉलिटिकली एडमिनिस्ट्रेटिवली इनका तेज ग्रोथ होता है and he became an influential member of the court after Razia's death. Razia की डेथ तक आते आते ये काफी प्रभावशाली बन चुके होते हैं दिल्ली के दरबार में और ये एक मेंबर बन चुके होते हैं उस चहलगानी का जो किंग मेकर थे। तो इस तरह गियासुद्दीन बलबन, जो ओरिजिनली बहाउद्दीन के नाम से जाने जाते थे, एक स्लेव से एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर चहलगानी के मेंबर तक का सफर तय करते हैं। जब ये रूलर बनते हैं, अब ये रूलर कब बनते हैं? ये रूलर बनते हैं 1266 एडी में, जब डेथ होती है उस पपेट सुल्तान की। वो पपेट सुल्तान कौन था? नासिरुद्दीन महमूद। जब नासिरुद्दीन महमूद की डेथ होती है तो कोई ऐसा सक्सेसर नहीं था जो बहुत अच्छा पपेट भी हो, जिसको थ्रोन पे बिठाया भी जा सके, और इसीलिए बलबन, जो कि उस वक्त 66 इयर्स की एज के हो चुके थे ऑलरेडी, वो तय करते हैं कि अब वो रूलर बनेंगे।
और इतनी बड़ी एज में, इतने बुढ़ापे में, जहां पर आज तो रिटायरमेंट हो जाता है, वहां पे बलबन बनते हैं DELHI SULTANATE के रूलर। और DELHI SULTANATE के रूलर बनने के बाद वो पूरा सिनेरियो चेंज कर देते हैं DELHI SULTANATE के एडमिनिस्ट्रेशन का। कैसे और क्यों करते हैं वो सिनेरियो चेंज, इसको समझने के लिए हम इनके कुछ पॉलिसीज को समझेंगे। This Sultan is known for his blood and iron policy, लौह एवं रक्त सिद्धांत जिसको हिंदी में कहा जाता है। देखिए, वो दौर ऐसा था जहां पर कोई रूलर, खास तौर पे दिल्ली की सल्तनत पे थ्रोन पे बैठा हुआ कोई रूलर नरमी से रूल नहीं कर सकता था, क्योंकि the officers and commanders of Delhi Sultanate were not loyal to each other. ये सारे बाहर से आए थे और बाहर से आके इंडिया में अपना करियर बनाना चाहते थे। कोई किसी की इज्जत नहीं करता था और मौका मिलने पर थ्रोन हासिल करने में देर नहीं लगाते थे। इसीलिए बलबन ये बात जान गया था कि अगर मैंने अथॉरिटेटिवली रूल नहीं किया तो मेरा भी पत्ता वैसे ही कट जाएगा जैसे कि बहराम शाह का कटा, रजिया का कटा, मसूद शाह का कटा, या फिर एक पपेट सुल्तान बनके रहना पड़ेगा नासिरुद्दीन महमूद की तरह। लेकिन बलबन ऐसे नहीं थे और इसीलिए बलबन ने पूरी अथॉरिटी और रूथलेसनेस के साथ में रूल किया और इसी रूथलेसनेस के कारण ये मिला इनको tag blood and iron policy का। तो ब्लड यानी कि रक्त, आयरन यानी कि लोहा, तो इसे हिंदी में कहते हैं लौह एवं रक्त सिद्धांत। यहां पे लोहे का तात्पर्य वेपन से है, यानी कि वेपन चलाओ, खून बहाओ और डोमिनेट कर लो सबको, कंट्रोल कर लो सबको। कंट्रोल करने के लिए ये ज्यादा नहीं सोचते थे, जो रेबेलियस होता दिखाई दिया, जो आउट ऑफ कंट्रोल होता दिखाई दिया, उसको खत्म कर दो। और इस तरह की पॉलिसी के चलते इन्हें, जब भी आपको ये ध्यान आए, कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन आए कि ब्लड एंड आयरन पॉलिसी किससे रिलेटेड है, तो ये बलबन से रिलेटेड है। हालांकि दिल्ली के बहुत सारे आने वाले ऐसे सुल्तान थे जिन्होंने इसी पॉलिसी को आगे बढ़ाया, लेकिन इसकी शुरुआत कहां से होती है? इसकी शुरुआत होती है बलबन से। और बलबन के दिमाग में इस तरह के थॉट्स आते कहां से? बलबन के दिमाग में इस तरह के थॉट्स आते हैं पर्शियन कल्चर से। पर्शिया के अंदर रूल ऐसा ही होता था, ईरान के अंदर रूल ऐसे ही होता था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत बड़ा समय इन्होंने अपनी बचपन का ईरान में बिताया था, तो इन्होंने ईरान के रूलर्स को रूल करते हुए देखा था।
वहां के कल्चर को समझा था, और इसीलिए वो जानते थे कि DELHI SULTANATE को रूल करने के लिए उन पर्शियन ट्रेडिशंस को, पर्शियन सिस्टम ऑफ रूल को यहां पे इंपोज करना फायदेमंद रहेगा। इसीलिए ब्लड एंड आयरन पॉलिसी उन्होंने अपने रूल में इंट्रोड्यूस करी। अपने सारे रेबल्स को मारा, किसी ने कोई रिबेलियन किया तो जाके उसके किंगडम में हमला किया और उसको इतनी बुरी तरीके से मारा कि दूसरों के लिए एक एग्जाम्पल सेट हो जाए। अगर कहीं कोई ग्रुप है जो किसी तरह का कोई क्राइम कर रहा है तो उस ग्रुप के, उस ग्रुप से रिलेटेड पूरे के पूरे गांव इन्होंने उजाड़ दिए। तो इस तरह से इन्होंने अपने सारे ओपोनेंट्स को शांत कर दिया। और कैसे किया? हथियार चलाया, खून बहाया। इसी के साथ जैसे कि मैंने बोला कि ये पर्शियन ट्रेडिशंस के बहुत हिमायती थे, तो ही introduced Persian tradition in his court. Court की भाषा भी इन्होंने फारसी बना दी थी, यानी कि अब इनके दरबार का काम किस लैंग्वेज में होगा? पर्शियन में होगा। उसके अलावा इन्होंने दरबार में कुछ और सिस्टम शुरू किए थे, सिजदा एंड पैबोस। सिजदा इज जब दरबार में आएंगे तो झुक के सबसे पहले सुल्तान को सलाम करेंगे। पैबोस सलाम करने के बाद में सुल्तान के कदम को आके चूमेंगे। So kissing the feet of sultan and prostration before the sultan, it is sijda and paibos. So again you have to remember sijda और पैबोस किससे रिलेटेड है? So it is related to Balban. Balban ने ये ट्रेडिशन शुरू किए थे, सब पर्शियन ट्रेडिशंस थे। सिजदा, पैबोस, पर्शियन लैंग्वेज दरबार में इंट्रोड्यूस करना, blood and iron policy followed by a title जिल्ले इलाही और नियाबत खुदाई। बलबन ने खुद को डिक्लेयर किया जिल्ले इलाही या फिर पर्शियन लैंग्वेज में जिसको कहते हैं नियाबत खुदाई, जिसका मतलब होता है कि I am the shadow of the god. Shadow अपने मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकती, जो बॉडी करेगी वही शेडो करेगी। तो इन्होंने ये डिक्लेयर किया कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूं that is the action of God, मैं अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर रहा हूं। अगर आपको लगता है कि मैं कुछ गलत कर रहा हूं तो वो मैं नहीं कर रहा हूं, वो गॉड कर रहा है, because I am the shadow of God. इस तरह से इन्होंने अपने सारे पापों को धो दिया। ये टाइटल हासिल करते कि मेरी तो कोई गलती ही नहीं है, जो करवा रहा है खुदा करवा रहा है मुझसे। तो ये टाइटल भी इन्होंने हासिल किया, जिल्ले इलाही और नियाबत खुदाई। एक बड़ा अचीवमेंट, एक बड़ा मिलिट्री अचीवमेंट जो कि बलबन हासिल करते हैं वो है मंगोलों को खदेड़ना। देखिए मंगोलों की बात पिछले टॉपिक में भी मैंने करी थी, जब हमने कुतुब इल्तुतमिश की बात करी थी कि इन्होंने किसी तरह चंगेज खान को रोक लिया भारत में आने से अपनी डिप्लोमेसी के चलते, लेकिन बार बार ये चीज नहीं होने वाली थी। चंगेज खान की तो डेथ हो गई थी, लेकिन उनके बहुत सारे सक्सेसर्स अफगानिस्तान में जम गए थे।
और अफगानिस्तान में जम के ये लोग अब हजारा कहलाते थे और इन हजाराओं की तादाद हजार से धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते कई हजार हो गई। और ये अब डेस्परेट थे भारत के ऊपर हमला करने के लिए और भारत को लूटने के लिए। ऐसे में बलबन ने जरूरी कदम उठाते हुए अपने सीमावर्ती इलाकों में मजबूत किलेबंदी करी और मजबूत किलेबंदी करके कई लड़ाइयों में मंगोलों को डिफीट किया और उनको वापस अफगानिस्तान में खदेड़ दिया। और इसीलिए ये वाला point, he successfully repulsed back Mongol from Punjab to Afghanistan, ये एक इंपॉर्टेंट मिलिट्री अचीवमेंट है बलबन का। देखिए, जब रजिया की डेथ हुई थी और बलबन का रूल शुरू हुआ, उस बीच लगभग 26 साल का वक्त होता है। इन 26 सालों में मंगोल पंजाब तक के इलाके में पहुंच चुके थे और जब बलबन रूलर बनते हैं तो वो अपना एक इंपॉर्टेंट एक प्रायोरिटी इसको तय करते हुए मंगोलों को पंजाब से खदेड़ देते हैं अफगानिस्तान की तरफ। कई लड़ाइयां इनसे इन, इनकी होती मंगोलों से। इनसे पहले के जो रूलर्स रहे थे वो मंगोलों को गिफ्ट दे दिया करते थे, उनको अपीजमेंट कर देते थे उनके साथ में, और इस तरह मंगोलों को अपने इलाके में आने से रोक के रखते थे। लेकिन ये पॉलिसी कंप्लीटली बदल दी बलबन ने। बलबन ने बोला कोई गिफ्ट नहीं और किसी तरह की कोई दोस्ती नहीं मंगोलों से, ये बाहर के लोग हैं और इनको हम खदेड़ देंगे अपने किंगडम से बाहर। कई लड़ाइयों में इन्होंने मंगोलों को डिफीट किया, बाहर खदेड़ा, लेकिन इनको भी लॉस का सामना करना पड़ा। इनका बेटा, इनका सबसे बड़ा बेटा जो इनका सक्सेसर था, शहजादा मोहम्मद, प्रिंस मोहम्मद, मंगोलों के अगेंस्ट एक लड़ाई में मारा गया। हालांकि उसके ट्रूप्स ने वो लड़ाई जीत ली थी, लेकिन ये बहुत बड़ा लॉस हुआ बलबन को कि उसका बेटा जो उसको सक्सीड करने वाला था इस डायनेस्टी में आगे, उसकी डेथ हो गई। और ये कब हुआ? ये 1287 एडी में हुआ। 1287 एडी में ये बहुत बूढ़े हो चुके थे और ये जो सदमा इनको लगा इनके बेटे की डेथ का, ये इसको बर्दाश्त नहीं कर सके और 1287 एडी में इनकी डेथ हो गई। इनकी डेथ के बाद फिर वही प्रॉब्लम खड़ी हो गई, कोई प्रॉपर सक्सेसर नहीं था इनका। छोटे छोटे बच्चे थे जो एक के बाद एक सक्सीड करते थ्रोन पे, लेकिन उन्हें थ्रोन से हटा दिया जाता है, मार दिया जाता है। और इस तरह 1290 तक आते आते स्लेव डायनेस्टी खत्म हो जाती है। तो स्लेव डायनेस्टी की पॉलिटिकल हिस्ट्री कुछ इस तरह से चलती है। स्लेव डायनेस्टी अपना कंट्रीब्यूशन करती है delhi sultanate के एस्टैब्लिशमेंट में, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को लाने में, एक स्ट्रॉन्ग मिलिट्री बनाने में। इसे स्लेव क्यों कहते हैं ये भी पॉइंट आप बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। 1290 में स्लेव डायनेस्टी के एंड के बाद एक दूसरी डायनेस्टी एग्जिस्टेंस में आती है और इस डायनेस्टी को खिलजी डायनेस्टी कहा जाता है। खिलजी जो कि स्लेव नहीं थे, खिलजी जो कि कमांडर्स थे, देखिए पिछली डायनेस्टी के सारे रूलर स्लेव थे या स्लेव्स के बच्चे थे। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी के स्लेव थे, इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक के स्लेव थे, इल्तुतमिश की बेटी स्लेव की बेटी थी, उनके ग्रैंडसन स्लेव के ग्रैंडसन थे, बलबन इल्तुतमिश के स्लेव थे। तो ये सारे रूलर्स पिछली डायनेस्टी में या तो स्लेव्स थे या स्लेव्स के यहाँ पैदा हुए थे, इसीलिए उस डायनेस्टी को स्लेव डायनेस्टी कहा जाता है। लेकिन अब जो डायनेस्टी आई थी इनकी हिस्ट्री नहीं रही थी कभी भी स्लेव होने की, और इसीलिए एक नई डायनेस्टी स्टैब्लिश होती है जिसे खिलजी डायनेस्टी कहा जाता है। स्लेव डायनेस्टी के ही एक सीनियर कमांडर, एक एक्सपीरियंस्ड वेटरन कमांडर इस डायनेस्टी का फाउंडेशन करते हैं, जिनका नाम था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी एक बूढ़े रूलर थे जो बहुत ज्यादा समय तक रूल नहीं कर पाते। 1290 एडी से लेके 1296 एडी तक ये रूल करते हैं। पर इनकी डेथ इसीलिए नहीं होती क्योंकि ये बहुत बूढ़े थे तो ये मर गए, इन्हें असैसिनेट किया जाता है। क्यों असैसिनेट किया जाता है? Because he was known for his generosity towards his rival. Delhi sultanate के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, दिल्ली सुल्तानों के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से ये काफी जेनरस थे, इवन अपने राइवल्स के प्रति भी काफी जेनरस थे। ऐसा भी देखा गया था कि जिन लोगों ने इनके अगेंस्ट रिबेलियन किया, इन्होंने उनको माफ कर दिया, मंगोलों को तक इन्होंने माफ कर दिया, जहां पे इन्होंने मंगोलों ने इनके इलाके में हमला किया, इन्होंने मंगोल्स को डिफीट किया और हारे हुए मंगोल सैनिकों को रिलीज कर दिया या अपनी आर्मी में शामिल कर लिया। तो इस जेनरोसिटी को इनकी फैमिली के लोग और इनके दूसरे कमांडर्स बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, और इसीलिए इनके एक नेफ्यू जो कि इनके सन इन लॉ भी थे, जिनका नाम था अली गुरशस्प, ये अली गुरशस्प एक मौका देखकर 1296 एडी में इनको असैसिनेट कर देते हैं, इनको मार डालते हैं। और इसी के साथ खिलजी डायनेस्टी में एक चेंज आता है और ये चेंज 1296 एडी में हमको देखने को मिलता है। एक और पॉइंट, जहां पर इनके पॉलिटिकल अचीवमेंट या मिलिट्री अचीवमेंट की बात करें तो अगेन कोई खास पॉलिटिकल या मिलिट्री अचीवमेंट्स इनके नहीं रहे थे। वो इसलिए नहीं रहे थे क्योंकि इन्होंने एक कोशिश करी थी, ही unsuccessfully tried to annex a strong Rajput fortress of Ranthambore.
प्रेजेंट डे ईस्ट राजस्थान के अंदर एक बहुत ही फेमस टाइगर रिजर्व और नेशनल पार्क है जो रणथंभौर के नाम से जाना जाता है। वहां पर उस जमाने में मिडाइवल टाइम्स में एक स्ट्रॉन्ग राजपूत किंगडम हुआ करता था और उसको कॉन्कर करना चाहती थी DELhi SULTANATE. जलालुद्दीन खिलजी ने इसके ऊपर अटेम्प्ट किया था, लेकिन unfortunately for him he was unsuccessful. तो इनके अगेन कोई बड़े पॉलिटिकल अचीवमेंट्स नहीं रहे थे और ये शिकार हो गए थे अपनी ही फैमिली मेंबर की कॉन्स्पिरेसी का, जब इनके भतीजे जो कि इनके सन इन लॉ भी थे, इन्होंने इनकी हत्या कर दी। कहां पे करी हत्या? कारा प्रोविंस में। प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश के और मध्य प्रदेश के लगते इलाके, जो इलाहाबाद और उसके आसपास मध्य प्रदेश के इलाके लगते हैं, that was the Kara province. और वहीं पर इनको बुलाया था और बुलाकर धोखे से इनको मार डाला गया था। इस तरह से जलालुद्दीन खिलजी के रूल का एंड होता है और फिर DELhi SULTANATE को मिलता है उसका ग्रेटेस्ट सुल्तान। DELhi SULTANATE में बहुत सारी डायनेस्टीज रही, स्लेव डायनेस्टी, अभी हम खिलजी पढ़ रहे हैं, आगे तुगलक भी आएंगे, सैयद भी आएंगे और लोधी डायनेस्टी भी आएंगी। लेकिन इस सारी डायनेस्टीज में सबसे ताकतवर रूलर DELhi SULTANATE के अंदर अगर कोई रहा था तो he was Alauddin Khilji, a very infamous ruler in the history of India. Bharat के इतिहास का एक बहुत ही कुख्यात रूलर। इनकी हिस्ट्री के बारे में हम समझेंगे, ये कौन थे, कैसे इनकी जर्नी की शुरुआत हुई, क्या इनके अचीवमेंट्स थे और इनकी मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट्स के बारे में भी पढ़ेंगे और उनकी वजह भी जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं, he was originally known as Ali Gurshasp, जैसे कि पिछले पॉइंट में भी हमने डिस्कस किया था, nephew and son in law of Jalaluddin Khilji, close relation में थे जलालुद्दीन खिलजी के। इसी का फायदा उठा के इन्होंने जलालुद्दीन खिलजी को असैसिनेट भी किया था और उसके बाद में ये रूलर बन गए थे। अब अगर हम इनके मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट की बात करें तो इनके मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे। सबसे पहले इनकी military conquest before his coronation और दूसरा इनकी military conquest after his coronation, यानी कि गद्दी पर बैठने से पहले भी ये कुछ मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट कर सके थे। अक्सर ये देखा जाता है कि कोई रूलर जब रूलर बनता है तो फिर वो अपनी कॉन्क्वेस्ट शुरू करता है, लेकिन this man was so ambitious कि इन्होंने अपनी मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट अपने रूलर बनने के पहले ही शुरू कर दी थी। अली गुरशस्प जब रूलर बनते हैं तब ये टाइटल अज्यूम करते हैं अलाउद्दीन। ये इनका नाम नहीं था, ये इनका टाइटल था। और साथ ही साथ एक और टाइटल ये अज्यूम करते हैं सिकंदर।
ए सानी। सिकंदर अलेक्जेंडर को कहते हैं। सिकंदर सानी का मतलब है अलेक्जेंडर ऑफ दैट टाइम, उस वक्त का अलेक्जेंडर। इन्होंने कहा था I am equal to Alexander, I am Alexander of my time. And what Alexander is known for? Is known for conquest. ये भी यही चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा कॉन्क्वेस्ट करें, और इसीलिए इन्होंने खुद, खुद को कहा था सिकंदर सानी, और इनका ऑफिशियल टाइटल अलाउद्दीन खिलजी भी था। तो अब सबसे पहले हम बात करेंगे इनकी कॉन्क्वेस्ट जो इनके कोरोनेशन से पहले ही हो गई थी। तो इसमें दो कॉन्क्वेस्ट इंपॉर्टेंट है, एक है कॉन्क्वेस्ट ऑफ भिलसा और दूसरी है कॉन्क्वेस्ट ऑफ देवगिरी। दोनों जगह कौन सी है उसको समझेंगे और इस कॉन्क्वेस्ट को क्यों इन्होंने किया था इसकी भी बात करेंगे। सबसे पहली बात, ये किस इलाके के गवर्नर थे? वही इलाका जहां इन्होंने जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को बुला के असैसिनेट किया था, और वो इलाका किस नाम से जाना जाता था? कारा मणिकपुर रीजन, जो कि प्रेजेंट डे इलाहाबाद और उसके आसपास के इलाकों में फैला हुआ था। तो this was the Kara region. एक पहला इन्होंने जो इन्वेजन किया था, जब ये सिर्फ गवर्नर थे, सुल्तान बने ही नहीं थे, तब इन्होंने पहला इन्वेजन किया था सेंट्रल इंडिया के एक टाउन पे जिसको भिलसा भी कहा जाता है या प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश का विदिशा भी कहा जाता है। दूसरा इन्वेजन इन्होंने किया था यहां से आगे बढ़ के प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में एक जगह पर, एक किंगडम में जिसे देवगिरी कहा जाता था। तो देवगिरी का किंगडम और भिलसा का किंगडम, इन दोनों ही जगहों पे इन्होंने हमला किया। ऑब्जेक्टिव था वेल्थ लूटना, क्योंकि इनके दिमाग में ये बात पहले से ही थी कि इनको इनके फादर इन लॉ और अंकल यानी कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को असैसिनेट करना है, और उस असैसिनेशन के बाद बहुत सारे लोग इनको अपोज करेंगे, तो उन अपोज करने वाले लोगों को ब्राइब करके चुप करना पड़ेगा। और वो ब्राइब का पैसा कहां से आएगा? वो ब्राइब का पैसा इन लूट से आएगा। इसीलिए भिलसा के टाउन पे इन्होंने हमला किया, बहुत सारे लोगों को लूटा, देवगिरी के ऊपर हमला किया, उस किंगडम को भी लूटा। इस तरह से इन्होंने वो वेल्थ इकट्ठी कर ली जो कि पॉलिटिकल असैसिनेशन रूलर का करने के बाद लोगों को चुप कराने और ब्राइब देने के काम आने वाली थी। तो इन दो कॉन्क्वेस्ट के बाद और असैसिनेशन करने के बाद जब लोगों ने इनको अपोज किया, इन्होंने लोगों को बहुत हेवी ब्राइब्स दी। जब कहीं किसी नगर से निकल जाते तो सोने चांदी के सिक्के उछाल के चले जाते लोगों में, तो सबको ये लगा कि ये तो बहुत अच्छा रूलर है, हमको इसको एक्सेप्ट करना चाहिए। अब ठीक है, मार दिया तो मार दिया, वैसे भी बुजुर्ग रूलर था जलालुद्दीन, अब हमको एक नया रूलर मिल गया है, अच्छी बात है। सब लोगों ने इनको सपोर्ट किया और ये सुल्तान बन गए। और इसके बाद शुरू होते हैं इनके कॉन्क्वेस्ट कोरोनेशन के बाद। जैसे कि कोरोनेशन के वक्त ही इन्होंने कह दिया था कि मैं सिकंदर सानी हूं, इससे ये क्लियर हो गया था कि ये बहुत सारी कॉन्क्वेस्ट करना चाहते। ओरिजिनली तो ये वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट करना चाहते थे, लेकिन लोगों ने इनको समझाया कि नहीं नहीं, पहले इंडिया में बहुत कुछ है कॉन्कर करने के लिए, उसे कॉन्कर कर लो, उसके बाद वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट करेंगे। तो इंडिया की कॉन्क्वेस्ट पे ये कोरोनेशन के बाद ही निकल गए थे। और पहली जगह जिसको इन्होंने चुना कॉन्कर करने के लिए, वो जगह थी गुजरात। दिस गुजरात। जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि गुजरात हमेशा से ही बहुत रिच प्रोविंस रहा है। क्यों? क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड इस इलाके से चला करता था रेस्ट ऑफ द इंडिया का। इसीलिए इस रिच प्रोविंस को कॉन्कर करना पहला एक्सपेडिशन बनाता है अलाउद्दीन खिलजी। अब यहां पर हम देखते हैं कि गुजरात का कॉन्क्वेस्ट इन्होंने किसके अगेंस्ट किया था, तो ये कॉन्क्वेस्ट कर्णदेव वाघेला के अगेंस्ट हुआ था, जो कि गुजरात के रूलर थे और एक वीक रूलर थे। इनकी आर्मी बहुत स्ट्रांग नहीं थी, एटलीस्ट जब इनके ऊपर हमला हुआ तो ये बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस नहीं दे सके। कुछ और फैक्ट्स याद रखने होंगे। गुजरात एक्सपीडिशन के लिए कौन से कमांडर्स को भेजा था अलाउद्दीन ने, तो नुसरत खान और उलुग खान, ये वो दो कमांडर्स थे जिन्हें अलाउद्दीन ने भेजा था गुजरात कॉन्कर करने के लिए। और गुजरात की कॉन्क्वेस्ट में क्या-क्या इनके हाथ लगा? First of all they defeated king Karnadev very easily, इनको कोई रेजिस्टेंस का सामना नहीं करना पड़ा खास, और ये गुजरात की आर्मी से इजीली जीत गए। They plundered wealthy kingdom of Gujarat ruthlessly, इन्होंने गुजरात के इस धनी राज्य को बहुत बुरी तरीके से लूटा। बहुत सा, they took many people as slaves, बहुत सारे लोगों को स्लेव बना के लेके आए। अनफॉर्चुनेटली एंशिएंट और मिडाइवल इंडिया में ये ट्रेडिशन होता था कि अगर कोई आर्मी किसी इलाके को जीत लेती थी तो वहां के लोगों को स्लेव बना के लेके आती थी और फिर उनको बेचा जा सकता था, जैसे कि भेड़ बकरियों को बेचा जाता है। तो इसीलिए delhi sultanate बहुत सारे स्लेव्स वहां से ले आया ताकि उनको बे-, बेच के सोल्जर्स और ऑफिसर्स और ज्यादा पैसा कमा सके। Unfortunately for Karnadev, his queen Kamla Devi was also captured. इनकी रानी भी पकड़ी गई थी and she was sent as a gift for Alauddin Khilji. Very unfortunate incidents, but ये गुजरात के साथ उस वक्त हुआ था।
And they bought Hazar Dinari, a eunuch who was gifted to Alauddin as a slave. एक हजार दीनारी जिसका ओरिजिनल नाम नहीं पता चलता किसी लिटरेचर में, लेकिन एक स्लेव था, एक हिजड़ा था, जो कि बहुत अच्छा वॉरियर भी था और बहुत गुड लुकर भी था। और इसीलिए नुसरत खान, उलुग खान को ये लगा कि ये हजार दीनारी हमारे सुल्तान को बहुत पसंद आएगा, तो उसको खरीदा किसी से इन्होंने, और क्योंकि खरीदने में हजार दिनार दिए उसको, जो कि बहुत बड़ी रकम होती थी, इसलिए उसका नाम ही पड़ गया उस वक्त हजार दीनारी। तो ये इन्होंने गिफ्ट किया अलाउद्दीन खिलजी को। तो ये भी एक फैक्ट है जो आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि ये हजार दीनारी आगे चल के एक बड़ा कमांडर बनता है, मलिक काफूर, जो कि एक बहुत क्लोज फ्रेंड भी था अलाउद्दीन खिलजी का। अलाउद्दीन इस पे बहुत विश्वास करता था। तो गुजरात की कॉन्क्वेस्ट से बहुत कुछ हाथ लगा। एक तो गुजरात का रिच प्रोविंस हाथ लगा, अब यहाँ पे आने वाला जो भी ट्रेड था और उस ट्रेड से जनरेट होने वाला रेवेन्यू था वो दिल्ली को मिलना था। उसके अलावा बहुत सारी वेल्थ यहाँ पे लूटी गई और ये कुछ तोहफे भी अलाउद्दीन खिलजी को दिए गए। लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम थी। अगर आप इस नक्शे को देखें तो Delhi is here, this is Delhi and this is Gujarat. अब दिल्ली से गुजरात का इलाका तो इन्होंने जीत लिया अपनी ट्रूप्स को भेज के, लेकिन आप बीच में देखते हो कि राजस्थान का राज्य पड़ता है जो उस वक्त राजपूताना के नाम से जाना जाता था, और इस इलाके में बहुत सारे स्ट्रॉन्ग किंगडम्स थे जिनकी हिस्ट्री रही थी फॉरेन इन्वेजन्स को रिपल्स करने की, उनसे मुकाबला करने की। और इसीलिए अलाउद्दीन ये बात बहुत अच्छे से जानता था कि अगर उसको गुजरात की विक्ट्री को कंसोलिडेट करना है, परमानेंट बनाना है, तो उसको बीच में पड़ने वाले राजस्थान के इलाकों की, यानी कि जहां से दिल्ली से गुजरात तक रास्ते जाते थे, इन रास्तों में पड़ने वाले राजपूत किंगडम्स को जीतना होगा। और इसी वजह से उसके आगे के कॉन्क्वेस्ट होते हैं। प्राइमरी वजह यह थी, लेकिन हर कॉन्क्वेस्ट में कुछ इमीडिएट कॉज होते हैं। तो प्राइमरी रीजन दिल्ली का यही था कि उसको इन राजपूत किंगडम्स को जीतना था ताकि गुजरात से दिल्ली के रास्ते उनके लिए सेफ हो जाएं। लेकिन सेकेंडरी रीजंस भी थे इन कॉन्क्वेस्ट्स के कुछ, तो हम सेकेंडरी रीजंस की भी बात करेंगे यहाँ पे। और फिर ये बात तो है ही सही कि अलाउद्दीन सिकंदर सानी बनना चाहता, बन ही गया था वो तो सिकंदर सानी, और वो कॉन्कर करना चाहता था बहुत कुछ भारत के अंदर, और इसीलिए तय था कि इन स्ट्रॉन्ग किंगडम्स को उसको या तो अपने सबॉर्डिनेशन में लाना था या उनको खत्म करके वहां पे delhi sultanate के एम्पायर को फैलाना था। और इसी प्रोसेस में पहली विक्ट्री या पहला कॉन्क्वेस्ट उसका होता है रणथंभौर का, जो 1301 एडी में होता है। रणथंभौर की मैं पहले भी बात कर चुका हूं कि ये आज भारत में बहुत मशहूर जगह है। क्यों जगह मशहूर है? क्योंकि यहाँ पे बाघ दिखाई देते हैं, यहाँ पे बाघ रहते हैं। लेकिन ये जगह पुराने वक्त में मशहूर थी एक राजपूत किंगडम के नाम रूप में, और ये इलाका फैला हुआ था यहाँ। This is the region where the strong kingdom of Ranthambore was situated. Now, Ranthambore was ruled by Hamir Dev Chauhan, who was a descendant of Prithviraj Chauhan. Prithviraj Chauhan की डेथ के बाद में उनके बहुत सारे डिसेंडेंट्स थे जिन्होंने अलग-अलग जगह जाकर अपने छोटे-छोटे किंगडम्स स्टैब्लिश करके रखे हुए थे, और ऐसे ही एक डिसेंडेंट थे हामिर देव चौहान, जो कि रणथंभौर के इलाके में रूल करते थे। अगर रणथंभौर की जियोग्राफी आप जानते हैं या आपने देखी है, या अगर नहीं देखी तो मैं बताता हूं आपको कि जंगली और पहाड़ी इलाका है और ऊंचे पहाड़ के ऊपर बना हुआ है किला, जिसको जीतना उस वक्त बिल्कुल भी आसान नहीं था। और इसीलिए जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने जो एक अटेम्प्ट किया था वहां पे, वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। अलाउद्दीन खिलजी ने अब तक कोई अटेम्प्ट नहीं किया था, लेकिन एक इवेंट इस अटेम्प्ट को ट्रिगर कर देता है। वो इवेंट क्या था? Alauddin was infuriated by knowing that Hamir Dev gave shelter to his enemies. अब हुआ यह था कि गुजरात की कॉन्क्वेस्ट के बाद में जब दिल्ली की फौज लौट रही थी तो उनके खेमे में आपस में लड़ाई हो गई, कुछ टर्को अफगान सोल्जर्स और कुछ मंगोल सोल्जर्स के बीच में। जैसे कि बहुत सारे मंगोल्स जलालुद्दीन खिलजी ने इंट्रोड्यूस कर लिए थे दिल्ली की आर्मी में, तो ये मंगोल और टर्क्स अब जो है साथ में लड़ाइयाँ करते थे, साथ में जाते थे, किसी इलाके में एक्सपीडिशन करते थे। लेकिन लौटते वक्त रात को कैंप में इनकी लड़ाई हो गई और मंगोल कमांडर मोहम्मद शाह ने कुछ टर्किश ऑफिसर्स को मार दिया और वो वार मार के वहां से भाग गए। इन मोहम्मद शाह को और इनके कुछ सौ मंगोल सोल्जर्स को हामिर देव चौहान ने अपने फोर्ट में शेल्टर दे दिया और इससे अलाउद्दीन को एक बहाना मिल गया कि वो रणथंभौर के ऊपर हमला कर सकता है। जैसे कि ये लिखा है कि he became infuriated and he sent his commanders, trusted commanders Nusrat Khan and Ulugh Khan with large number of troops. Gujarat जीत के दिया था नुसरत खान और उलुग खान ने अलाउद्दीन खिलजी को। एक बार फिर अलाउद्दीन ने इनके ऊपर विश्वास किया और इनको कहा, इनको भेजा बहुत सारे ट्रूप्स देके कि जाओ और रणथंभौर को जीत के आ जाओ। और फिर लड़ाई शुरू होती है रणथंभौर की, battle of Ranthambore 1301 AD. Hamir Dev and his men gave them a tough time and Nusrat Khan was killed in the action.
लेकिन यहां पे पासा उल्टा पड़ जाता है अलाउद्दीन खिलजी के लिए, क्योंकि जैसा आसान उसने समझा था रणथंभौर को जीतना वैसा नहीं था। बहुत ही कड़ी लड़ाई होती है यहां पे और राजपूत सैनिक नुसरत खान को मार डालते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा जनरल था दिल्ली की आर्मी का, बहुत बड़ा कमांडर था। जैसे आज लेफ्टिनेंट जनरल के लेवल की रैंक होती है, उसी लेवल की रैंक का ऑफिसर वो हुआ करता था दिल्ली की फौज में। और उसका बैटलफील्ड में मारा जाना दिल्ली की फौज के लिए बहुत ज्यादा डीमोरलाइजिंग था, जबकि वो एक इंच भी किले की तरफ आगे नहीं बढ़ पाए थे और इतना बड़ा लॉस हो गया था। इस पॉइंट पे अलाउद्दीन भी कुछ लीडरशिप क्वालिटी शो करता है और खुद बैटलफील्ड में आता है। He himself led the battle. वो खुद बैटलफील्ड में आता है, रिस्किंग हिज लाइफ। लेकिन अब उसके लिए जरूरी था कि रणथंभौर को जीता जाए, क्योंकि उसने अपने आप को सिकंदर सानी कहा हुआ था। और ऐसे में अगर वो पहला दूसरा ही अटेम्प्ट उसका फेल हो जाता, रणथंभौर ही नहीं जीत पाता, तो किस बात का सिकंदर होता? कैसे कहता अपने दरबारियों को कि मैं सिकंदर सानी हूं? इसलिए सब कुछ रिस्क पे लगाते हुए वो बैटलफील्ड में आया। लेकिन उसको जल्दी ही समझ में आ गया कि लड़कर ये किला नहीं जीता जा सकता, इसीलिए उसने डिसीट का यूज किया, धोखा दिया, राणा हमीर देव चौहान के साथ में दोस्ती का ड्रामा किया और उनके दो कमांडर्स को अपनी तरफ मिला लिया। इन दो कमांडर्स की मदद से इन्होंने रणथंभौर के किले के एक दीवार को तोड़ दिया और रणथंभौर के किले के अंदर दिल्ली की फौज दाखिल हो गई। रणथंभौर की आर्मी बहुत छोटी थी, दिल्ली की आर्मी बहुत बड़ी थी। कितनी बड़ी थी दिल्ली की आर्मी? तो वैसे दिल्ली की total force four lakh seventy five thousand man strong हो गई थी, जो कि आप इमेजिन कर सकते हो कि उस जमाने के हिसाब से कितना, कितनी बड़ी तादाद थी। आज भी दुनिया में बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जिनकी आर्मी इतनी बड़ी नहीं है, और उस वक्त delhi sultanate के पास चार लाख पिचहत्तर हजार की फौज थी। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि चार लाख पिचहत्तर हजार सारे के सारे रणथंभौर के ऊपर टूट पड़े थे, नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ हजार ही थे जो रणथंभौर के इन्वेजन पे गए थे। लेकिन हमीर देव चौहान की आर्मी तो बहुत ही ज्यादा छोटी थी इनसे, इसीलिए जब दिल्ली की फौज किले में घुस जाएगी तो फिर रिजल्ट तय था कि कब तक लड़ते बहुत ही कम तादाद में मौजूद राजपूत, उनकी हार तय थी। ऐसे में, ऐसी सिचुएशन में both Rajput men and women, they always chose death before dishonour. दुश्मन के हाथ में पकड़े जाने से बेहतर और अपमानित होने से बेहतर वो ये मानते थे कि लड़कर लास्ट मैन लास्ट राउंड तक लड़कर खत्म हो जाया जाए। एंड इसीलिए परफॉर्म किया जाता है केसरिया, एंड विमेन परफॉर्म्ड जौहर।
केसरिया और जौहर। जौहर एक ऐसा ट्रेडिशन होता था where women folk preferred death before dishonour. दुश्मन के हाथ में पड़कर उनकी स्लेव्स बनने से बेटर है कि अग्निकुंड में आग जलाकर कूद जाया जाए और खत्म हो जाए। और उसके बाद उनके पुरुष उनकी राख अपनी बॉडी पे लगा के अपने सारे आर्मर्स को उतार के फाइनल फाइट के लिए जाते थे, जिसमें वो मरने से पहले जितने एनिमीज को मार सकें मार डाले। और इस तरह रणथंभौर में हमको ये ग्लोरियस प्रैक्टिस देखने को मिलती है, जौहर एंड साका। और ये सब कुछ क्यों? सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद शाह को शेल्टर देने के लिए। मोहम्मद शाह जिनको पता चला कि मेरे लिए राणा हमीर देव चौहान इतना बड़ा सेक्रीफाइस करने जा रहे हैं, तो उन्होंने राणा हमीर देव को कहा कि आप रहने दो, ऐसा मत करो, मैं अपने आप को खिलजी के हवाले कर दूंगा, सेव योर फैमिली। लेकिन हमीर देव नहीं माने, क्योंकि उनके लिए ये हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ अचीवमेंट था एज अ क्षत्रिय कि उनको जौहर और साका करने का मौका मिल रहा था। और इसीलिए मोहम्मद शाह ने भी ये तय किया कि वो राजपूतों के साथ कंधे से कंधा मिला के इस ग्लोरियस प्रैक्टिस को करेंगे और आखिर में लास्ट मैन लास्ट राउंड तक लड़ते लड़ते खिलजी के साथ भले ही मारे जाएंगे। तो इस तरह से ये ग्लोरियस प्रैक्टिस होती है, लेकिन रणथंभौर का फॉल होता है। और रणथंभौर के फॉल के बाद इतना इलाका अब delhi sultanate के पूरे कब्जे में आ चुका होता है। अब delhi sultanate और गुजरात के बीच में सिर्फ एक हर्डल रह गया था और ये हर्डल था मेवाड़। और इसीलिए इसके बाद अगली कॉन्क्वेस्ट जो अलाउद्दीन की होती है, that is called as the conquest of Mewar और द कॉन्क्वेस्ट ऑफ चित्तौड़। चित्तौड़ जो मेवाड़ की कैपिटल हुआ करती थी, इसका कॉन्क्वेस्ट 1303 एडी में होता है। मेवाड़ कौन सा इलाका है? प्रेजेंट डे उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, राजसमंद और उससे लगते हुए कुछ इलाके। दिस इज रफली the Mewar region located in the south of present day Rajasthan. What was the major cause of this invasion? इस इन्वेजन का प्राइमरी कॉज क्या था? सबसे पहले तो वही कॉज जो हम बार-बार दोहराते आ रहे हैं, टेरिटोरियल कॉन्क्वेस्ट का एम्बिशन। अलाउद्दीन जीतना चाहता था, गुजरात तक एक सेफ रूट बनाना चाहता था। लेकिन एक लिटरेचर है, जो लिटरेचर का नाम पद्मावत है, जिसको लिखने वाले थे मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी ने एक लिटरेचर का क्रिएशन किया उस लिटरेचर का नाम है पद्मावत, जिसकी स्टोरी ये बताती है कि द मेजर कॉज या one of the major cause of this invasion was lust for beautiful queen Padmavati. Padmavati नाम की एक रानी थी जो बहुत ब्यूटीफुल थी, उनको पाने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने ये इन्वेजन किया था। हो सकता है कि ये भी एक कॉज रहा हो, लेकिन टेरिटोरियल एक्सपेंशन भी एक मेजर कॉज हमेशा था। अगर पद्मावती जैसी कोई रानी यहाँ नहीं भी होती तो भी शायद एक कॉन्क्वेस्ट होती ही होती, क्योंकि गुजरात से कनेक्ट करना था दिल्ली को। उस वक्त Chittor was ruled by Rawal Ratan Singh. Rawal Ratan Singh जो कि एक यंग रूलर थे, चित्तौड़ को रूल कर रहे थे। The ambitious Khilji army surrounded the fort in the late winters, but the valiant Rajput resisted till the mid-monsoon. अब सीजन्स के हिसाब से मैंने बताया कि लेट विंटर्स में इस किले की घेराबंदी कर ली गई थी और मॉनसून के आगे तक, मिड मॉनसून तक आते आते ये इस किले को जीत पाए थे। यानी कि आप समझ सकते हैं कि इतनी वेल इक्विप्ड और बड़ी दिल्ली की आर्मी को भी इस किले को जीतने में बहुत मुश्किल पेश आई थी। चित्तौड़ एक ऐसा किला, एक ऐसा गढ़ जो बहुत ऊंचाई पर सिचुएटेड है और बहुत दूर तक फैला हुआ है, उस वक्त उसको जीतना बहुत मुश्किल था, उसकी दीवारों तक पहुंचना ही बहुत मुश्किल था, और अगर उसकी दीवारों तक पहुंच भी गए तो वहां के ब्रेव वॉरियर्स से मुकाबला करना बहुत मुश्किल था। पर दिल्ली की आर्मी के सामने बहुत ही छोटी-छोटी तादाद होती थी इन छोटे-छोटे किंगडम्स की आर्मी की। अनफॉर्चुनेटली ये सारे किंगडम्स उस वक्त एक नहीं हुए, वरना ये दिल्ली को रोक सकते थे, अलाउद्दीन के एक्सपेंशंस को रोक सकते थे। हिस्ट्री हम इसीलिए पढ़ते हैं ताकि इस तरह के सबक हमको आने वाले वक्त में मिलते रहें। यहां पर हम देखते हैं चित्तौड़ का फॉल होता है आठ महीने की लंबी घेराबंदी के बाद, जिसके लिए he used all his deceit and weapons of siegecraft. Alauddin हर तरह के प्रयास करके देख लेता है। पद्मावत लिटरेचर के हिसाब से वो दोस्ती का नाटक करता है, किसके साथ? रतन सिंह के साथ। उनको किडनैप कर लेता है, होस्टेज रख लेता है, उन्हें भी छुड़ा के ले जाया जाता है। उसके बाद फिर वो अपने बड़े-बड़े सीज क्राफ्ट के इंजन्स बुलवाता है और उससे दीवारें तोड़वाता है, बहुत लंबी घेराबंदी करता है, तब तक का इंतजार करता है जब तक रसद खत्म नहीं हो जाती चित्तौड़ के किले में। और जब चित्तौड़ के किले में खाने पीने की सामग्री बहुत कम हो जाती है, तब राजपूत वही ग्लोरियस ट्रेडिशन करते हैं जिसे केसरिया और जौहर या जौहर और साका कहा जाता है। Again they fought till the last man, last round very bravely, but unfortunately Chittor का फॉल हो जाता है। कब होता है? 1303 एडी में। लेकिन एक और फैक्ट आपको याद रखना है इससे रिलेटेड, 1308 एडी में Chittor was reconquered by the Rajputs. ये फैक्ट आपको याद रखना है कि अलाउद्दीन के लाइफ टाइम में ही राजपूतों ने इस किले को दोबारा कैप्चर कर लिया था। हालांकि इन पांच सालों तक अलाउद्दीन ने अपने बेटे खिज्र खान को यहां का गवर्नर बना दिया था चित्तौड़ का, और इस जगह का नाम खिजराबाद रख दिया था। लेकिन ये खिजराबाद ज्यादा समय तक चल नहीं पाया। पांच साल बाद राजपूतों ने काउंटर अटैक करके इस किले को वापस जीत लिया था। इस सक्सेस के बाद अलाउद्दीन की अगली इंपॉर्टेंट सक्सेस होती है मालवा में। मालवा जो कि मध्य प्रदेश के वेस्टर्न इलाके में फैला हुआ है। ये मालवा एक बहुत इंपॉर्टेंट जंक्शन था। नॉर्थ से साउथ की तरफ जाना हो या ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाना हो, रास्ते मालवा से होकर ही आते थे। काली मिट्टी से भरा हुआ ये इलाका खेती के लिए भी बहुत अच्छा था और इसीलिए हाई रेवेन्यू यील्डिंग इलाका था। अलाउद्दीन इस इलाके को जीतना चाहता था और इस इलाके में उसका रोड़ा था महलक देव, जो कि परमार डायनेस्टी का रूलर था। हालांकि वो लड़ाई करता है, लेकिन अलाउद्दीन के कमांडर आइन उल मुल्तानी को उसको जीतने में बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होती है। हारने के बाद भी महलक देव लगभग एक साल तक भील ट्राइब्स, जो कि इस इलाके के विंध्याचल माउंटेन्स में मिलती है, उनके साथ मिलकर दिल्ली की आर्मी को रेजिस्ट करता है। But unfortunately for him he was captured and killed, जिसके बाद मालवा में भी delhi sultanate का एस्टैब्लिशमेंट हो जाता है। उसके बाद अगला कॉन्क्वेस्ट जो 1308 एडी से लेके 1311 एडी के बीच में अलाउद्दीन करता है, that was the conquest of Siwana and Jalore. Siwana and Jalore, जहां से जो साउथ वेस्टर्न राजस्थान में सिचुएटेड था। दिस इज जालौर एंड यहीं पे नजदीक सिवाना है, somewhere in the north of Jalore. तो सिवाना और जालौर को भी कॉन्कर करना था। क्या वजह थी इन इलाकों के कॉन्क्वेस्ट की? तो एक तो प्राइमरी वजह थी टेरिटोरियल एक्सपेंशंस, जो कि कॉमन है हर कॉन्क्वेस्ट के लिए। लेकिन यहां पे हमको एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी दिखाई देती है कि one of the reason why this area was invaded, that reason was refusal of Jalore prince Viramdev to marry Firoza, a daughter of Alauddin, according to the literature Kanhad Dev Prabandh written by Padmanabh. ये फैक्ट आप याद करना, जालौर के राजकुमार वीरमदेव जिनसे अलाउद्दीन की एक बेटी फिरोजा शादी करना चाहती थी, वो इस रिफ्यूज, इस प्रपोजल को रिफ्यूज कर देते हैं। As a result of which Alauddin felt humiliated और उसने हमला कर दिया जालौर के ऊपर। और ये इंफॉर्मेशन हमको कहां से मिलती है? ये इंफॉर्मेशन हमको फिफ्टीन सेंचुरी की एक लिटरेचर पद कान्हड़ देव प्रबंध से मिलती है, जो कि पद्मनाभ नाम के स्कॉलर ने लिखा था। तो इन दो वजहों से जालौर और सिवाना के ऊपर हमला किया जाता है। सिवाना इसलिए टारगेट किया जाता है क्योंकि जालौर के ऊपर अगर घुसना है तो सिवाना की तरफ से ही अटैक करना होगा, यहीं से जालौर का कॉन्क्वेस्ट पूरा हो सकता था, इसीलिए जालौर और सिवाना दोनों के ऊपर हमला होता है। लेकिन इतना टफ रेजिस्टेंस यहां पर भी दिया जाता है कि 1308 एडी में यह इन्वेजन शुरू होता है और 1311 एडी में जाकर ये दो छोटे-छोटे किंगडम्स जीत पाते ही दिल्ली की फौज। Siwana was captured in 1308। यहां के रूलर थे Sheetal Dev and Jalore was captured by general Kamaluddin Gurg और यहां के रूलर थे कान्हड़ देव। बैटलफील्ड में कान्हड़ देव की डेथ के बाद एक या दो दिन के लिए उनके बेटे वीरम देव भी रूलर बने थे यहाँ के, लेकिन ये दोनों लड़ाई में वीर गति को प्राप्त होते हैं और इस तरह से जालौर और सिवाना दोनों का फॉल होता है। इस तरह से अलाउद्दीन खिलजी लगभग पूरे राजपूताना के सारे मेजर किंगडम्स को डिफीट कर देता है या अपने कंट्रोल में ले लेता है और दिल्ली से लेके गुजरात तक के अपने रूट्स भी सेफ पैसेज में बना लेता है। तो इस तरह से इनके राजपूताना के कॉन्क्वेस्ट पूरे होते हैं। राजपूताना के कॉन्क्वेस्ट पूरे होने के बाद अलाउद्दीन का एम्बिशन उसको और आगे बढ़ाता है और वो बढ़ता है नर्मदा रिवर को पार करके साउथ इंडिया की तरफ। 1308 से लेके 1311 एडी के बीच में ये साउथ इंडिया में बहुत सारे एक्सपीडिशंस करते हैं और साउथ इंडिया में बहुत सारी कॉन्क्वेस्ट्स हासिल करते हैं। देखते हैं साउथ इंडिया में नर्मदा रिवर के बियॉन्ड, नर्मदा रिवर के साउथ में कौन-कौन सी मेजर कॉन्क्वेस्ट करते हैं और क्यों करते हैं। एक तो वही बात है टेरिटोरियल एम्बिशन, और दूसरा attracted by huge wealth of South India. South India जो कि मशहूर था सोने की खदानों के लिए, इंटरनेशनल ट्रेड के लिए, क्योंकि वहां बहुत, बहुत कोस्ट थी बहुत लंबी और कोस्ट पे बहुत सारे पोर्ट्स थे जहां पे इंटरनेशनल ट्रेड चलता था, इसीलिए साउथ में वेल्थ बहुत ज्यादा थी।
राजपूताना के किंगडम जो कि मेवाड़ हो या जालौर हो, ऐसे किंगडम्स में कोई बहुत ज्यादा वेल्थ ही नहीं थी। ज्वार बाजरा तो उगता था यहाँ पे, लेकिन साउथ इंडिया में खेतीबाड़ी भी बहुत अच्छी थी, इंटरनेशनल ट्रेड भी था और गोल्ड भी बहुत सारा था। इसीलिए असली वेल्थ साउथ में थी उस वक्त भारत के अंदर। और इसी वेल्थ को लूटने के लिए अलाउद्दीन इन्वेजन करता है दक्षिण में सबसे पहला। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है बहुत अच्छे से, साउथ के एक्सपेडिशन लीड करता है अलाउद्दीन का फेवरेट जनरल मलिक काफूर, जो ओरिजिनली क्या था, हजार दिनारी गुजरात से खरीदा हुआ एक स्लेव यूनुक बृहन्नला हिजड़ा, और इसी को, लेकिन ये बहुत अच्छा कमांडर भी था और इसीलिए इसको भेजता है अलाउद्दीन खिलजी साउथ इंडिया के कॉन्क्वेस्ट में। पहला conquest crushing the rebellion of Ramchandra Yadav of Devgiri. हमने बात करी थी कि सुल्तान बनने से पहले ही अलाउद्दीन एक एक्सपीडिशन कर चुका था, जो कि इसने देवगिरी के ऊपर किया था, जो महारा-, प्रेजेंट डे महाराष्ट्र के अंदर एक किंगडम हुआ करता था यादव डायनेस्टी का। और उस वक्त ही अलाउद्दीन ने इनके साथ ट्रीटी कर ली थी, इनकी एक लड़की जत्थेपाली से विवाह कर लिया था, विवाह तो नहीं किया था, शादी कर ली थी, और इसी के साथ ये किंगडम देवगिरी का एलाय बन गया था delhi sultanate का। लेकिन रामचंद्र यादव का बेटा शंकर यादव अलाउद्दीन को पसंद नहीं करता था और उसने अलाउद्दीन की दिल्ली की सल्तनत को टैक्सेस देने बंद कर दिए थे, उसकी ओवरलॉर्डशिप को उखाड़ के फेंक दिया था। इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को सबसे पहले देवगिरी पे हमला करने के लिए भेजा और वहां पे उन्होंने इस रेबेलियन को क्रश किया। इस रेबेलियन को क्रश करने के बाद ये किंगडम वापस सब्जुगेट हो गया और दिल्ली के सबॉर्डिनेशन में आ गया। इसके बाद मलिक काफूर आगे बढ़ते हैं। He attacked and plundered Kakatiya dynasty of Warangal, present day Telangana. ये तेलंगाना का इलाका, यहीं पर एक ग्लोरियस डायनेस्टी रूल करती थी जिसे काकतीय डायनेस्टी कहा जाता था, और काकतीय डायनेस्टी के रूलर थे प्रताप रुद्रदेव। ये बहुत ही ज्यादा रिच किंगडम हुआ करता था, बहुत सारी गोल्ड माइंस यहां पे हुआ करती थी, इसीलिए ये एक प्राइमरी टारगेट था अलाउद्दीन की फोर्सेस का। मलिक काफूर जब पहला हमला करते हैं काकतीय डायनेस्टी की तरफ प्रताप रुद्रदेव के अगेंस्ट, तो वो हार जाते हैं, इनकी डिफीट होती है। लेकिन उसके बाद ये रीफोर्स, रीइंफोर्स करते हैं अपने आप को, दिल्ली से और ज्यादा फौजें बुलाते हैं, और ये दिल्ली से फौजें जब इनके पास और ज्यादा नंबर में आती हैं तो अपनी तादाद बढ़ाकर दूसरा हमला करते हैं प्रताप रुद्रदेव के ऊपर, और दूसरे हमले में ये सक्सेसफुल हो जाते हैं।
काकतीय डायनेस्टी या वारंगल का फॉल हो जाता है in the face of Delhi's army. बहुत सारी लूट होती है, बहुत सारी वेल्थ लूटी जाती है और इसी वेल्थ में एक प्रीशियस ज्वेल लूटा जाता है, एक प्रीशियस डायमंड जिसे कोहिनूर भी कहा जाता है। मेनी हिस्टोरियंस बिलीव कि वो कोहिनूर हीरा जो अब अंग्रेज लूट के ले जा चुके हैं वो ओरिजिनली तेलंगाना की ही किसी खदान से मिला था और प्रताप रुद्रदेव का पोजीशन था, जिसके बाद ये delhi sultanate का पोजीशन बन गया था। delhi sultanate के बाद ये पोजीशन कैसे ब्रिटिश हाथों में गया वो हम आगे के चैप्टर्स में देखेंगे। तो बहुत सारी लूट होती है यहाँ पे तेलंगाना में। यहां से फिर delhi sultanate की आर्मी फर्दर साउथ में बढ़ती है, प्रेजेंट डे कर्नाटक की तरफ, जहां पर किंगडम था, दूसरा किंगडम जहां होयसाल किंगडम के नाम से जिसको जानते थे, जिसके रूलर थे वीर भल्लाल। ये भी एक रिच किंगडम था, यहां पे भी माइंस थी। द्वार समुद्रम इस किंगडम को कहा जाता था। वीर भल्लाल मुकाबला करते हैं लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो भी हार जाते हैं और दिल्ली इस इलाके में भी प्लंडर करती है। इस इलाके में प्लंडर करके दिल्ली की आर्मी आगे बढ़ती है and they reached Tamil Nadu region. यहां पे पांड्य डायनेस्टी रूल कर रही थी और पांड्य डायनेस्टी के रूलर वीर पांड्य थे। और इन्होंने जब देखा कि delhi sultanate की आर्मी तो सभी को हराते हुए आ रही है, so he did not give any resistance, any fight, और ये अपने टाउन, अपनी कैपिटल मदुराई को छोड़ देते हैं और मदुराई को छोड़कर कहीं सेफ जगह चले जाते हैं। मदुराई वॉज डिफेंसलेस। मलिक काफूर और उसकी आर्मी आके मदुराई, मदुराई के टाउन को प्लंडर करती है, लूट लेती है और इस तरह से बहुत सारी, बहुत सारी वेल्थ लूट के साउथ इंडिया से ये लौट के आते हैं नॉर्दर्न इंडिया। यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है आपको कि साउथ इंडिया को इन्होंने सिर्फ लूटा था, साउथ इंडिया की डायनेस्टीज को खत्म नहीं किया था जैसे कि इन्होंने नॉर्थ इंडिया में किया था, वैसा इन्होंने साउथ इंडिया में नहीं किया, because it was very difficult to rule South India from Delhi. Geographical barriers थे, कल्चरल बैरियर्स थे, लिंग्विस्टिक बैरियर्स थे, जिनके चलते उत्तर के रूलर जनरली दक्षिण को जीत तो लेते थे कभी-कभी, लेकिन रूल नहीं कर पाते थे। दक्षिण के रूलर भी अगर उत्तर में आते थे तो वो उन इलाकों को जीत लेते थे, पर रूल नहीं कर पाते थे बहुत लंबे वक्त तक, क्योंकि बहुत ही घने जंगल, बड़ी नदियां, ऊंचे ऊंचे पहाड़ रास्तों में आते थे, जो कि मुश्किल कर देते थे रूल करना एक इलाके के रूलर्स को दूसरे इलाके में जाके नॉर्थ से साउथ में। इसीलिए साउथ इंडिया की टेरिटरीज को इन्होंने पॉलिसी यही रखी कि प्लंडर करना है, वेल्थ लूटना है, लेकिन उसको रूल नहीं करना है। इसीलिए काकतीय डायनेस्टी का या होयसाल डायनेस्टी का या फिर पांड्य डायनेस्टी का या यादव डायनेस्टी का फॉल नहीं हुआ। ये डायनेस्टीज रूल करती रही इस इन हमलों के बाद भी साउथ इंडिया के अंदर।
तो इस तरह से इनकी बहुत सारी कॉन्क्वेस्ट पूरी होती है। लगभग आप देख सकते हैं कि पूरे इंडिया में ही ये जीत हासिल कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कि ऑलरेडी बहुत सारे इलाके इन्होंने जीते हुए थे। ये इलाका इनके पास ऑलरेडी था, ये इलाका तो इनको हेरिटेज में मिला था जब इन्होंने अपने फादर इन लॉ और अंकल जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को मारा था। ये इलाके राजपूताना की कॉन्क्वेस्ट थे जो इन्होंने जीत लिए थे, जिसमें मालवा भी शामिल था। गुजरात ये पहले ही जीत चुके थे और साउथ इंडिया इन्होंने प्लंडर कर लिया था। तो इस तरह से भारत में लगभग सारे वो हिस्से जहां पर जीत हासिल करने में कोई बेनिफिट हो सकता था, स्ट्रेटेजिकल बेनिफिट या इकोनॉमिक बेनिफिट, वो सारे इलाके इन्होंने जीत लिए थे। कुछ हद तक जो टाइटल इन्होंने अज्यूम किया था सिकंदर सानी, उसको कुछ हद तक इन्होंने जस्टिफाई कर दिया था। एक और बड़ा अचीवमेंट जो अलाउद्दीन खिलजी के साथ जुड़ा हुआ है वो है his success against the Mongols. Mongols के अगेंस्ट इनकी सक्सेस। मंगोल्स जो कि मैं बार बार बता चुका हूं कि बहुत बैरबरिक इन्वेडर्स हुआ करते थे, ये मंगोल्स लगातार अब भारत में हमले कर रहे थे। इन्होंने बलबन के ज़मानों में भी हमले किए, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के ज़मानों में भी हमले किए और अब अलाउद्दीन खिलजी के ज़माने में भी इन्होंने रिपीटेडली कई इन्वेजन्स किए। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी की बड़ी और रेगुलर और हाईली ट्रेन्ड आर्मी मंगोलों के सारे इन्वेजन्स को पूरी तरह से विफल करने में कामयाब रहती है। तो देखते हैं एक एक करके कि वो कौन-कौन से इन्वेजन्स थे और किस तरह से अलाउद्दीन खिलजी के कमांडर्स ने उन इन्वेजन्स को रिपेल किया था। पहला इन्वेजन मंगोल्स ने सिंध के इलाके में किया था, जो जफर खान नाम के कमांडर ने रिपेल कर दिया था। दूसरा इन्वेजन इन्होंने दिल्ली में किया था, जहां पे ये तीन महीने तक, फॉर थ्री मंथ्स अलाउद्दीन की आर्मी को, अलाउद्दीन की कैपिटल को घेर के रखते। ये बिल्कुल उस वक्त की बात है जब अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ के इन्वेजन को, उसकी कॉन्क्वेस्ट को पूरा किया ही था और तभी इनको खबर आई कि मंगोल दिल्ली की तरफ बढ़े चले आ रहे हैं। तो अलाउद्दीन बड़ी तेजी से वापस गया और जाके उसने दिल्ली में सीरी के किले में अपना डेरा जमाया।
लेकिन तब तक मंगोल आर्मी आ चुकी थी और तीन महीने तक घेराबंदी उन्होंने सीरी के किले की करके रखी। अलाउद्दीन जैसे तैसे बच पाया, क्योंकि गर्मी के मौसम शुरू होने लग गए भारत के अंदर और मंगोल जो ठंडे इलाकों में रहने के आदी थे उन्हें भारत की गर्मी बर्दाश्त नहीं हुई और उनको वापस जाना पड़ा। अगर ये गर्मी उस वक्त शुरू नहीं होती, ठंड का मौसम थोड़े और कंटिन्यू होते, या ये हमला थोड़ा सा पहले मंगोलों ने किया होता, तो अलाउद्दीन के लिए बहुत बड़ी आफत हो जाती। जिस तरह उसने चित्तौड़ में घेरा था राजपूतों को कई महीनों के लिए, अगर उतना वक्त मंगोल इनको घेर लेते तो अलाउद्दीन का भी वही हाल होता जो चित्तौड़ और रणथंभौर के रूलर्स का हुआ था। बट फॉर his Fortune ऐसा नहीं हुआ। लेकिन इससे उसने बहुत सबक लिया और अपनी तैयारियां मंगोलों के अगेंस्ट और मजबूत करी। अगला इंपॉर्टेंट हमला बैटल ऑफ किली के नाम से जाना जाता है, जो कि दिल्ली के नॉर्थ में लड़ा गया था। एक बार फिर मंगोल्स आगे बढ़ते हैं दिल्ली को कब्जा करने के इरादे से, और इस बार अलाउद्दीन की फोर्सेस तैयार थी और किली के मैदान में एक घमासान लड़ाई होती है जिसमें एक बार फिर जफर खान एक्सेल करता है और सिंगल हैंडेडली मंगोल्स को डिफीट कर देता है। हालांकि इस लड़ाई में जफर खान की डेथ हो जाती है। और आखिरी था बैटल ऑफ अमरोहा, जिसको मलिक नायक नाम के कमांडर ने लीड किया था अलाउद्दीन की तरफ से और मंगोलों को डिफीट किया था। मंगोल एक बार फिर घुस आए भारत में, प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश तक के इलाकों में। एक बार फिर अलाउद्दीन ने अपने ट्रूप्स भेजे मलिक नायक की लीडरशिप में और मंगोलों को डिफीट किया। ये एक बहुत मेजर इवेंट था, एक बहुत मेजर पार्ट था हिस्ट्री का कि मंगोल्स का हौसला पूरी तरह से टूट गया था। मंगोल्स इल्तुतमिश के जमाने से ही कोशिश कर रहे थे भारत में घुसने की। उनको कुछ सक्सेस भी मिली इल्तुतमिश की डेथ के बाद, जब वो पंजाब तक के इलाकों को डोमिनेट करते हैं। लेकिन बलबन और अलाउद्दीन खिलजी ये दो ऐसे हर्डल साबित होते मंगोल्स के सामने कि मंगोल्स का हौसला टूट जाता है, खास तौर पे अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी के दौर में भी खास तौर पे जफर खान एक ऐसा एक्सीलेंट कमांडर था जिसने एक नहीं बल्कि कई लड़ाइयों में मंगोल्स को डिफीट किया था। अनफॉर्चुनेटली इनकी भी डेथ हो गई थी एक लड़ाई में, लेकिन मंगोल्स के अंदर लड़ाई करने की हिस्ट्री में इन्होंने अपना नाम अमर कर लिया था। मंगोल्स के अगेंस्ट सक्सेस मिलने के बाद और पूरे भारत को कॉन्कर करने के बाद अब हम अलाउद्दीन खिलजी के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जानेंगे, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रूलर है, delhi sultanate का सबसे स्ट्रॉन्ग रूलर है, इसीलिए इनके सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को हमको समझना होगा। अब तक हमने समझा इनकी अर्ली लाइफ, इनके रूलर बनने से पहले के एक्सपीडिशन, रूलर बनने के बाद के एक्सपीडिशन, उसी में हमने साउथ इंडिया के एक्सपीडिशन और नॉर्थ इंडिया के एक्सपीडिशन दोनों की बात करी। उसके बाद हमने इनके मंगोल्स के अगेंस्ट सक्सेसफुल होने की बात करी और अब हम बात करेंगे इनके एडमिनिस्ट्रेटिव और इकोनॉमिक रिफॉर्म के चलते और मिलिट्री रिफॉर्म की भी बात करेंगे। और उसी प्रोसेस में सबसे पहला रिफॉर्म आता है market reforms of Alauddin Khilji. It is very important topic. अगर इसमें से कुछ भी क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, हम एक कोशिश करेंगे कि आपका कभी भी कोई क्वेश्चन गलत ना हो। तो एक बार समझते हैं इस मार्केट रिफॉर्म को कि ये था क्या। Alauddin wanted to control inflation in Delhi and so he introduced market reform. Alauddin Delhi में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना चाहता था। What is inflation? Inflation यानी मुद्रास्फीति, यानी कि चीजों की वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ जाना, यानी कि चीजों के दाम बहुत ज्यादा बढ़ जाना। तो ये इसको कंट्रोल करना चाह, अलाउद्दीन चीजों के दामों को बढ़ने को कंट्रोल करना चाहता था। और क्यों करना चाहता था? वैसे तो हर रूलर यही चाहेगा कि उसके एम्पायर में चीजों के दाम बहुत ऊंचे ना जाएं, लेकिन अलाउद्दीन ने कुछ खास ही मेजर्स ले लिए थे। तो इतने हार्श और स्ट्रिक्ट मेजर्स उसने क्यों लिए थे? सबसे पहले हम ये देखेंगे कि उसने किया क्या था, उसके बाद ये समझेंगे कि क्यों किया था। तो सबसे पहले उसने ये किया था, he fixed the price of commodities in Delhi market. Delhi के बाजार में, बाजारों में इन्होंने चीजों की कीमत तय कर दी। इन्होंने पूरे बाजार को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। एक बाजार खाने पीने का, जहां पे खाने पीने से रिलेटेड कमोडिटीज मिलेगी, दूसरा बाजार कपड़ों का, और तीसरा बाजार कैटल और स्लेव्स का। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंसान बिका करते थे उस जमानों में जो युद्ध में हार जाते थे या अनाथ हो जाते थे बच्चे, या औरतें पकड़ी जाती थी या आदमी पकड़े जाते थे, ये बेचे जाते थे किनके द्वारा? जो उन्हें पकड़ लेते थे। तो स्लेव्स का भी एक मार्केट लगता था, कैटल का भी एक मार्केट लगता था अलग से, कपड़ों का मार्केट अलग कर दिया, फूड का मार्केट अलग कर दिया। इससे पहले एक ही मार्केट लगता था जहां सब तरह की चीजें मिलती थी। इन्होंने सबसे पहली चीज करी, मार्केट को डिवाइड कर दिया तीन पार्ट्स में। कौन कौन से तीन पार्ट्स में? फूड, क्लोथ्स और कैटल एंड स्लेव्स। और दूसरी चीज ये करी कि he fixed the price of these commodities. इन सभी कमोडिटीज के प्राइस इन्होंने फिक्स कर दिए। सपोज एक किलो आटा या गेहूं बीस रुपए का मिलेगा या पच्चीस का या तीस का, ये फिक्स कर दिया इन्होंने। सपोज तीस रुपए का मिलेगा। तो अब दिल्ली में जब तक अलाउद्दीन खिलजी जिंदा है तब तक एक किलो आटा तीस रुपए का ही मिलेगा, ये नियम इन्होंने बना दिया।
अब इससे और, और हाँ, इसके आगे भी इन्होंने एक स्टेप लिया था। हर मार्केट में इन्होंने एक सुपरवाइजर अपॉइंट किया जिसे शाहना ए मंडी कहा जाता था। शाहना ए मंडी वो ऑफिसर होगा जो हर मार्केट को सुपरवाइज करेगा। कोई शाहना ए मंडी फूड मार्केट को सुपरवाइज करेगा, कोई क्लॉथ्स को, और कोई स्लेव और कैटल के मार्केट को सुपरवाइज करेगा। और इस तरह से ये इंश्योर करेंगे कि जो प्राइस फिक्स किए हुए हैं, जो लॉ बनाया हुआ है, वो फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा है। इन ऑफिसर्स की मदद करेंगे बरीद, जो कि इंटेलिजेंस ऑफिसर हुआ करते थे। इंटेलिजेंस ऑफिसर जो कि खुफिया विभाग के ऑफिसर्स होते थे, ये बाजारों पर नजर रखते थे और बाजारों पर नजर रखकर पता लगाते थे कि सब कुछ सही चल रहा है या नहीं चल रहा। और ये किसको असिस्ट करते थे? ये शाहनाए मंडी को असिस्ट करते थे। और इन ऑफिसर्स को असिस्ट करते थे मुनियंस, जो कि जो कि स्पाइज होते थे, जो जासूस होते थे, जो फिजिकली मार्केट में जाते थे और इंफॉर्मेशन लेके आते थे क्या चल रहा है, और ये इंफॉर्मेशन इन ऑफिसर्स को देते थे, और ये इंफॉर्मेशन ये ऑफिसर्स शाहनाए मंडी को देते थे। इस तरह से शाहनाए मंडी, बरीद और मुनियंस के मदद से ये इंश्योर करते थे कि मार्केट में सब कुछ सही चल रहा है। अब any trader found violating the law was punished severely by chopping off his flesh from his body. अगर कोई ट्रेडर किसी तरह की कोई बेईमानी करते हुए पाया जाता था तो उसके शरीर में से उसका मांस निकाल लिया जाता था। सपोज कोई ट्रेडर अगर एक किलो में सौ ग्राम कम तौल के दे रहा है तो, और वो पकड़ा जाता है, तो उसकी बॉडी में से सौ ग्राम मांस काट कर निकाल लिया जाता था। इस तरह की पनिशमेंट अलाउद्दीन खिलजी देता था इन मार्केट रिफॉर्म्स को फॉलो ना करने वालों को। अब सवाल ये उठता है कि ये सारे स्टेप्स उसने क्यों लिए, इतनी हार्श पनिशमेंट उसने क्यों दी? क्योंकि अपनी, उसको अपनी बहुत बड़ी आर्मी को मेंटेन करना था। चार लाख पिचहत्तर हजार की इस आर्मी को Alauddin Khilji cash salary provide करता था, और इस कैश सैलरी को प्रोवाइड करने की प्रोसेस में उसकी बहु-, उसके बहुत सारे पैसे लग जाते थे। अब अगर दिल्ली के बाजारों की कीमत बढ़ती ही जाएगी तो सोल्जर सैलरी में हाइक की डिमांड करेंगे, और अगर चार लाख पिचहत्तर हजार सैनिक सैलरी में हाइक की डिमांड करेंगे तो इसके खजाने के ऊपर बहुत बोझ पड़ जाएगा। इसीलिए इसने तय किया कि कीमतों को ही नहीं बढ़ने दूंगा मैं दिल्ली के बाजारों में, और मार्केट रिफॉर्म को इंट्रोड्यूस किया। तो मार्केट रिफॉर्म देखने सुनने में लगता है कि कोई इकोनॉमिक रिफॉर्म होगा, लेकिन सही मायनों में ये एक मिलिट्री रिफॉर्म था, ताकि ये चार लाख पिचहत्तर हजार की सेना मेंटेन कर सके कम सैलरी में। कम सैलरी में क्यों? क्योंकि चीजों की कीमत ही नहीं बढ़ेगी राजधानी के अंदर। So this major objective of this reform was to maintain a large army. एक लार्ज आर्मी इनको मेंटेन करनी थी, इसीलिए इन्होंने मार्केट रिफॉर्म को इंट्रोड्यूस किया था। अब इनके दूसरे रिफॉर्म्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दाग सिस्टम के बारे में, T double A G H, दाग, यानी कि कुछ मेटल गरम गरम करके किसी स्किन, किसी की स्किन के ऊपर लगा देना, ये वो वाला दागना है। तो ये दाग सिस्टम जिसको कहा जाता था ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस। तो ये मेटल गरम करके किसके ऊपर दागा जाता था? घोड़े की स्किन के ऊपर दाग दिया जाता था। क्यों दाग दिया जाता था? क्योंकि इससे हर घोड़े को एक यूनिक आइडेंटिटी मिल जाती थी, यूनिक आइडेंटिफिकेशन मिल जाता था। और उसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To avoid over estimation of the horses. बहुत सारे घोड़े ये लोग किराए पे लेते थे मिलिट्री सर्विस के लिए, क्योंकि चार लाख पिचहत्तर हजार की सेना में से ढाई से तीन लाख घुड़सवार होते थे। इतने अच्छे घोड़े सल्तनत कहाँ से पैदा करे, कहाँ से लेके आए? तो ये बहुत सारे घोड़े लोगों से किराए पे ले लेते थे, लेकिन हर घोड़े की एक यूनिक पहचान होनी चाहिए थी, इसीलिए घोड़ों को ब्रांड किया जाता था दाग करके, और साथ ही साथ हर घोड़े की अच्छी उसकी ब्रीड भी उससे पहचानी जाती थी, उसके खास आइडेंटिफिकेशन से उसकी ब्रीड भी पहचानी जाती थी, जिससे कि घोड़ों के ओवर एस्टिमेशन ना हो सबसे पहले तो, और घोड़े अच्छी ब्रीड के घोड़े आर्मी का हिस्सा रहे। बहुत करप्शन होता था उस जमाने में कि लोग एक घोड़ा अटैच कर देते थे आर्मी में और उसको ऑफिसर से सेटिंग करके दो लिखवा लेते थे, तो उसका किराया जो एक घोड़े का मिलना होता था वो उनको डबल मिलता था। लेकिन अलाउद्दीन ने प्रैक्टिस बंद करवा दी करप्शन की। उसने बोला अब हर घोड़े के ऊपर एक स्पेसिफिक मार्क होगा जिससे कि उसको एक घोड़े को एक ही काउंट किया जा सकता है, कभी भी एक घोड़े को दो काउंट करके बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता। और इसीलिए उसने इस तरह की प्रैक्टिसेस बंद करने के लिए दाग सिस्टम शुरू किया था, ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस। दूसरा उसने रिफॉर्म किया था मिलिट्री रिफॉर्म, चेहरा सिस्टम, ये भी एक मिलिट्री रिफॉर्म ही था।
और ये भी एक मिलिट्री रिफॉर्म ही था। चेहरा system profiling of the soldier, एक सोल्जर का प्रोफाइल तैयार किया जाए, उसका नाम क्या है, वो कहाँ से आता है, वो कौन सा वेपन चलाता है, उसने कितनी लड़ाइयाँ करी है, कितने गैलेंट एक्शंस किए लड़ाई में, और इस प्रोफाइल के हिसाब से उसको सैलरी दी जाए। यानी कि इसने मिलिट्री सर्विस को इंसेंटिव बेस्ड बना दिया था, जो जितना अच्छा परफॉर्म करेगा उसको उतनी ज्यादा सैलरी मिलेगी। As a result of which इसकी आर्मी जो थी बड़ी एंथुजियास्टिकली लड़ाई करती थी, अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाके लड़ाई करती थी, और इसका फायदा अल्टीमेटली अलाउद्दीन को मिलता था। तो इसने सोल्जरिंग के जॉब को इंसेंटिव बना दिया था, प्रोफाइलिंग ऑफ द सोल्जर, जिसको चेहरा सिस्टम भी बोलते हैं। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट रिफॉर्म कहें उसको या कुछ और कहें, वो तो आप तय करना, लेकिन अलाउद्दीन ने क्या किया था, He prohibited local Chaudhary Muqaddams to collect revenue from the villages. इक्तादारी सिस्टम में गांवों से टैक्स कलेक्ट करने का काम लोकल चौधरियों को दिया जाता था, जिन्हें चौधरी मुकादम भी कहा जाता था। तो ये लोग they were like village tax collectors. But Alauddin को ऐसा लगता था कि टैक्स कलेक्शन के प्रोसेस में करप्शन होता है, कलेक्ट किया हुआ पूरा टैक्स उनको मिलता नहीं है, इसलिए उन्होंने इन चौधरियों को टैक्स कलेक्शन के राइट्स जो उनको मिले हुए थे हेरिडिटरी, उनको छीन लिया और उनकी जगह अपने ऑफिसर्स को अपॉइंट कर दिया। तो वैसे तो यूं दिखाई दे रहा है कि एक रिफॉर्म था, इन्होंने एक करप्शन को कम करने की कोशिश करी थी, लेकिन सब कुछ इन्होंने बराबर कर दिया जब इन्होंने एग्रीकल्चरल टैक्स की रेट को 40-50% तक बढ़ा दिया। यानी कि अगर आप खेती करते हो तो जितना भी प्रोड्यूस आपने निकाला है अपनी खेती से, उसका 40 टू 50% आपको सरकार को टैक्स देना पड़ेगा। हम जानते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको 18% सर्विस टैक्स देना ही बहुत मुश्किल पड़ता है, ठीक नहीं लगता है। तो आप सोचिए एक ज़माना ऐसा भी था जब आपकी प्रोड्यूस का 40 टू 50% टैक्स के रूप में ले लिया जाता था। तो इन्होंने टैक्स रेट्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए, चौधरियों को हटा दिया टैक्स कलेक्शन से, और उनकी जगह इसने अपने ऑफिसर्स को अपॉइंट किया जो इसके भरोसेमंद ऑफिसर्स थे। एक और स्टेप जो इन्होंने किया था जिसको बहुत अप्रिशिएट किया जाता है वो है बैनिंग लिकर फ्रॉम दिल्ली। इनको ऐसा लगता था कि शराब पीकर नशे में इनके नोबल मैन इनके अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी कर सकते हैं। Alauddin remained a very insecure man all his life, और हो भी क्यों ना, वो खुद अपने चाचा को मार कर थ्रोन पे बैठे थे, तो वो ये मानते थे कि जो मैंने किया किसी के साथ में वो मेरे साथ भी तो कोई कर सकता है। इसीलिए इन्होंने हर वो स्टेप ली जिससे ये इंश्योर कर सके कि मेरे साथ ऐसा ना होने पाए।
और इसीलिए इन्होंने लिकर को बैन करना उचित समझा कि नशे में नहीं आएंगे लोग तो शायद वो डेयरिंग ना करें जो मेरे अगेंस्ट रिबेलियन करें या मेरी हत्या की साजिश रचा दें। हालांकि इन्होंने दिल्ली में लिकर बैन कर दिया, इस बात के बावजूद कि वो खुद बहुत ज्यादा हैवी ड्रिंकर थे, पर इनके लिकर को प्रोहिबिट करने के बाद भी, बैन करने के बाद भी दिल्ली में लिकर सेल होता ही रहा लंबे वक्त तक। फिर फाइनली इनको लगा कि ये तो मैं रोक नहीं सकता हूं, तो इन्होंने बोला कि ठीक है, प्राइवेटली लिकर जो है आप उसका डिस्टिलेशन भी कर सकते हैं और प्राइवेटली उसकी ड्रिंकिंग भी कर सकते हैं, लेकिन पब्लिकली कहीं पर भी नहीं बिकेगा। पर फिर भी ये पॉइंट आपको याद रखना है कि किस रूलर ने दिल्ली से लिकर को बैन किया, तो वो अलाउद्दीन खिलजी थे। Now next point, he prohibited his noblemen from marrying their children unless approved by the Sultan. सुल्तान को यह भी लगता था कि उनके दरबारी, उनके कमांडर्स, उनके नोबलमैन अगर अपने बच्चों की शादी आपस में कर दें तो इनकी दो फैमिलीज में गठजोड़ बन जाएगा, ये पावरफुल हो जाएंगे और मेरे अगेंस्ट रिबेलियन कर सकते हैं। इसलिए इन्होंने नियम बनाया कि कोई भी मेरा नोबलमैन अपने बेटे या बेटी की शादी मेरे अप्रूवल के बिना नहीं करेगा। सिर्फ इतना ही नहीं, He also prohibited his noblemen from organizing feast without his information. इन्होंने ये भी कहा कि मेरे कोई भी नोबलमैन दावतें नहीं देंगे मुझे बताए बगैर, और अगर सुल्तान को बताएंगे तो सुल्तान को बुलाना भी पड़ेगा। और सुल्तान को ऐसा लगता था कि ये दावतों में बैठते हैं और वहां पर भी इनके बीच में प्लान्स बन जाते हैं कि यार अब अलाउद्दीन को तो थ्रोन से हटाना है, बहुत हो गया इसका। तो ऐसी दावतें या तो ना हो और अगर हो तो उसमें अलाउद्दीन मौजूद रहे, जिससे कि किसी तरह की कोई प्लानिंग डिस्कस ना हो पाए। तो इन्होंने अपने नोबलमैन को फीस्ट देने से भी रोक दिया। He stripped off Hindu Chaudharis from tax collection, confiscated their lands, properties, weapons and horses, thus hitting them very hard. इन्होंने चौधरियों को टैक्स कलेक्शन से तो खत्म कर ही दिया था, उनसे राइट छीन ही लिया था, लेकिन साथ ही साथ इसने उनकी प्रॉपर्टीज भी छीन ली, उनके घोड़े भी छीन लिए, उनकी ज्वेलरी भी छीन ली, उनके वेपन भी छीन लिए और उनको मामूली किसान बना के छोड़ दिया। तो this community, this group of Chaudharis was the hardest hit group by the measures of Alauddin Khilji. After 1312 AD, he fell severely ill and died in 1316 AD. 1312 AD में इसको बहुत, इसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई ये हाईली डिपेंडेड हो गया मलिक काफूर के ऊपर और चार साल बाद बहुत लंबी बीमारी के बाद इसकी डेथ हो गई और इसी के साथ अलाउद्दीन खिलजी का रूल भी खत्म हो गया। लेकिन अब हम देखेंगे कि खिलजी डायनेस्टी का क्या हुआ। क्या इसके बाद खिलजी डायनेस्टी को किसी ने सक्सीड किया? तो किया तो सही, लेकिन बहुत लंबे वक्त तक कंटिन्यू नहीं कर पाए क्योंकि जल्दी ही खिलजी डायनेस्टी का फॉल हो गया। और क्यों हुआ? सबसे पहले इनकी डेथ के बाद Malik Kafur usurped the power, पूरी पावर मलिक काफूर ने अपने हाथ में ले ली। मलिक काफूर ने इनके बेटे खिज्र खान को अंधा कर दिया, उसकी आंखें फुड़वा दी, जिससे कि वो मलिक काफूर को पावर सीज करने में कोई चैलेंज ना दे सके। और उसकी जगह अलाउद्दीन के एक यंग लड़के को जिसका नाम शिहाबुद्दीन था, उसको थ्रोन पे बिठा दिया और उसको थ्रोन पे बिठा के उसके रीजेंट की तरह रूल करना शुरू कर दिया मलिक काफूर ने। तो मलिक काफूर ने क्या किया, कोशिश करी सारी पावर अपने हाथ में लेने की। लेकिन एक और बेटा था अलाउद्दीन का जिसका नाम मुबारक खान था, इसने किसी तरह से इसने किसी तरह से मलिक काफूर को मार डाला। हालांकि मलिक काफूर ने इसको मारने के लिए कुछ असैसिन्स भेजे थे, लेकिन मुबारक खान ने उन असैसिन्स को पैसे का लालच दे के ये कहा कि तुम मलिक काफूर को ही मार दो, मैं तुमको ज्यादा पैसे दूंगा। As a result of which उन असैसिन्स ने आके उल्टा मलिक काफूर को ही मार डाला। इस तरह से मुबारक खान अलाउद्दीन खिलजी का बेटा अगला रूलर बनता है, लेकिन ज्यादा रूल नहीं कर पाता है, दो साल तक ही रूल कर पाता है। उसको मार डालता है, मुबारक खान को मार डालता है Khusro Khan. Khusro Khan, he was also a eunuch, ये भी एक स्लेव था खुसरो खान और एक यूनुक था जैसे कि मलिक काफूर था, और ये भी बहुत क्लोज फ्रेंड था खुसरो खान मुबारक खान का, जैसे मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का। तो खुसरो खान ने फायदा उठा के मुबारक खान को खत्म कर दिया। इस तरह से delhi sultanate की खिलजी डायनेस्टी में एक और रूलर चला गया और अब अगला रूलर बन गया खुसरो खान, जो कि एक हिजड़ा था। अब ये देखकर, एक यूनुक को रूलर delhi sultanate का बनता देखकर delhi sultanate के बहुत सारे कमांडर्स जो थे वो नाराज हो गए। उन्होंने बोला अब ये क्या दिन आ गए, दिल्ली के तख्त पर किस किस को देखना पड़ेगा। और इसीलिए एक कमांडर गाजी मलिक, खुसरो खान को मार डालता है और इसी के साथ में खिलजी डायनेस्टी का एंड होता है और इसके बाद शुरू होगी अगली डायनेस्टीज delhi sultanate की, यानी कि तुगलक डायनेस्टी और सैयद डायनेस्टी। तो आज हमने स्लेव डायनेस्टी और खिलजी डायनेस्टी के इंपॉर्टेंट रूलर्स और उनके इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स के बारे में बात करी। अब इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। सबसे पहला question, in medieval era the term Barid stood for which of the following? तो अभी अभी हमने डिस्कस किया कि बरीद कौन होते थे, तो वो होते थे intelligence officers. So the correct answer is B. Which among the following was not a landmark of Iltutmish rule? इनमें से कौन सा ऐसा पॉइंट है जो इल्तुतमिश के रूल को मार्क नहीं करता, उससे जुड़ा हुआ नहीं है? चहलगानी इल्तुतमिश ने एस्टैब्लिश करी, टंका और जितल इन कॉइन्स को इल्तुतमिश ने इशू किया, इक्तादारी इल्तुतमिश ने एस्टैब्लिश करी। तो अब बचा क्या? Blood and iron policy. And you know very well blood and iron policy किससे रिलेटेड है? It is related to Balban. तो इसका करेक्ट आंसर ये है, ये सब नहीं है क्योंकि ये जुड़े हुए हैं इल्तुतमिश से। Coming to the next question, who among the following sultans of Delhi assumed the title Sikandar Sani? मैंने इसके ऑप्शन नहीं दिया आपको क्योंकि मैं चाहता हूं कि बिना ऑप्शन के आप इसका आंसर करें कमेंट बॉक्स में। Coming to the next question, allow दे, देखिए इस तरह के क्वेश्चंस आप एनकाउंटर करोगे यूपीएससी के एग्जाम्स में, जहां पे एक असर्शन दिया जाता है और एक रीजन दिया जाता है। आपको ये पता लगाना होता है कि असर्शन जिसे हिंदी में कथन कहते हैं और रीजन जिसे हिंदी में कारण कहते हैं, क्या कथन का कारण सही कारण है या नहीं है। तो आइए हम इसमें असर्शंस और रीजन को समझते हैं। Assertion, Alauddin Khilji imposed price control in Delhi. Alauddin Khilji ने दिल्ली में प्राइस कंट्रोल किया, ये असर्शन है जो कि बिल्कुल सही बात है, किया था। अब इसका रीजन देखते हैं क्यों किया था, क्या ये सही है? He wanted to pay lower wages to artisans building his palaces in Delhi. और ये ऐसा इसीलिए किया था इसने क्योंकि ये चाहता था कि इसके कारीगर जो इसके पैलेसेस का निर्माण कर रहे हैं उनको कम पैसा देना पड़े। अब जो मैंने आपको समझाया था उसके हिसाब से इसके मार्केट रिफॉर्म, मिलिट्री रिफॉर्म थे, चाहता था कि इसकी आर्मी की सैलरी इसको बढ़ा के ना देनी पड़े। तो इसमें जो रीजन लिखा हुआ है वो गलत है, लेकिन जो असर्शन है वो बिल्कुल सही है। इसीलिए अब हम देखेंगे कि कौन सा आंसर सही होगा। Both A and R are true, नहीं ये तो बात ही नहीं है, तो ये खत्म हो गया यहाँ पे। ए और आर दोनों ट्रू है ही नहीं क्योंकि आर गलत है, ए सही है, तो ए ऑप्शन तो लागू नहीं होता। Both A and R are true, दोनों ही ए एंड आर ट्रू है। अगेन ये पॉइंट खत्म हो गया क्योंकि आर ट्रू नहीं है। A is true, R is false, A is false, R is true. अब ए इज फॉल्स तो नहीं है क्योंकि अलाउद्दीन ने ये मेजर्स किए थे, तो बचा क्या? सी, जहां पर कि ए तो बिल्कुल सही है कि इन्होंने दिल्ली में प्राइस कंट्रोल किया था, लेकिन इसका रीजन बिल्कुल गलत है। तो इस तरह के असर्शंस और रीजंस वाले क्वेश्चन को आप बहुत ध्यान से पढ़ो, ऑप्शंस को भी उतने ही ध्यान से पढ़ो जितने ध्यान से क्वेश्चंस को पढ़ोगे आप। फिर अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि आप ऐसे क्वेश्चंस के सही आंसर्स टिक करोगे। And that is the end of this session. जय हिंद।